And here we go. This is CA Rishabh Mentor for CA Foundation Accounts. कैसे राजा? All well and set. So finally हम आ चुके हैं एक और नए चैप्टर की तरफ, that is redemption of preference shares. अब अगर मैं बात करूं, शेयर दो टाइप के होते हैं, एक होता है इक्विटी और एक होता है प्रेफरेंस। तो अब सर इन दोनों में बेसिक फर्क क्या होता है वो हम थियरी के अंदर पढ़ेंगे, जो कि हमारा सबसे आखिरी lecture होगा। बट आप ये समझो, प्रेफरेंस शेयर के पास कुछ राइट्स होते हैं जो कि इक्विटी वालों के पास नहीं होते हैं। एज the name suggest, इनको कुछ चीजों में प्रेफरेंस मिलता है ओवर the equity. ठीक है, अब एक चीज आपको बता दूं, इक्विटी शेयर जब आप इशू करते हो देश की जनता को, तो इक्विटी शेयर आपने इशू कर दिया, भूल जाओ। लेकिन प्रेफरेंस शेयर की जब बात होती है, अगर मैंने किसी को प्रेफरेंस शेयर इशू किया तो मुझे बताना पड़ेगा कि ये प्रेफरेंस शेयर कब रिडीम होंगे। रिडीम का मतलब, रिडीम का मतलब रीपेमेंट। सो अगर मैं बात करूं एबीसी लिमिटेड की, एबीसी लिमिटेड ने इक्विटी शेयर इशू किया, एबीसी लिमिटेड ने इक्विटी शेयर इशू किया और बदले में उसे क्या मिला? पैसा मिला। ठीक है, किसको इशू किया? बट ऑब्वियस, देश की जनता को इशू किया। अच्छा, देश की जनता बोली ये जो पैसा हमने तुमको दिया है तुम्हारे कंपनी के मालकियत के बदले, ये पैसा तुम कभी वापस करोगे क्या हमें? एबीसी लिमिटेड बोले मालक लोग कभी भी धंधे से पैसे निकालने की बात नहीं करते हैं, तुम चाटते हो अगर तुम ये सब बातें कर रहे हो हमसे। तो सौ बात की एक बात, अगर आपने किसी कंपनी के इक्विटी शेयर खरीदे हैं तो आगे वाली कंपनी कभी भी ये नहीं बोलेंगी एक काम करो ना, तुम, तुम ये इक्विटी शेयर वापस ला लो और हम तुमको पैसा लौटा देते हैं। नॉर्मली ये कंपनी नहीं करेगी। लेकिन अगर एबीसी लिमिटेड की इच्छा है कि यार देश की जनता का बहुत सारा ओनरशिप हो गया है हमारी कंपनी में, एक काम करते हैं, देश की जनता को ऑफर देते हैं, यार तुमने जो इक्विटी शेयर खरीदे थे ना हमसे, वो हमें वापस दे दो और पैसा ले लो। ठीक है, क्या ऐसा एबीसी लिमिटेड कर सकती है? हाँ, लेकिन ये एबीसी लिमिटेड की खुद की चॉइस है।
तो एबीसी लिमिटेड बायबैक कर सकती है अपने equity share at its own choice. Law ने नहीं कहा है, लॉ ने नहीं कहा है कि करना ही पड़ेगा, एबीसी लिमिटेड की इच्छा है। अगर वो बोल रही यार पब्लिक का बहुत ज्यादा ओनरशिप हो गया है, अब तो हमें उनके पैसे की जरूरत भी नहीं है, काम करो वापस कर दो उनको पैसा और उनसे ओनरशिप वापस ले लो, तो क्या एबीसी लिमिटेड अपने ओन सु इच्छा से ये कर सकती है? Yes. But on the other way round, अगर एबीसी लिमिटेड ने इक्विटी शेयर के बदले कोई और टाइप का शेयर इशू किया हो, that is preference share, तो माय लॉर्ड यहां पे सब ध्यान देंगे और अपने कान खोल के सुनेंगे कि प्रेफरेंस शेयर अगर कोई कंपनी इशू करती है तो कंपनी को बताना पड़ेगा कि ये प्रेफरेंस शेयर का पैसा रीपे कब किया जाएगा। That is ABC limited को बताना पड़ेगा कि वो ये प्रेफरेंस शेयर रिडीम कब करेगी। That is पैसा लिया तो है बट ये पैसा रीपे कब करेगी, ये एबीसी लिमिटेड को बताना पड़ेगा। और एक और चीज है, आज के तारीख में, आज के तारीख में जो प्रेफरेंस शेयर है वो रिडीमेबल इशू होते हैं। रिडीमेबल मतलब उनका पैसा आपको चुकाना पड़ता है। जो भी प्रेफरेंस शेयर आज के तारीख में इशू होते हैं वो रिडीमेबल होते हैं और उनका पैसा आपको चुकाना पड़ता है। इसका मतलब इक्विटी, इक्विटी शेयर दिया मतलब देश की जनता को कंपनी का मालक बनाया और बदले में उनसे पैसा लिया। एबीसी लिमिटेड की इच्छा है, चाहो 10 साल बाद, 20 साल बाद, 50 साल बाद, जब एबीसी लिमिटेड की इच्छा हो देश की जनता को उनका पैसा वापस कर दे और बदले में उनसे इक्विटी शेयर वापस ले ले, ठीक है। बट यहां पे ऐसा नहीं होगा। यहां पे जिस दिन एबीसी लिमिटेड प्रेफरेंस शेयर दे रही है देश की जनता को, बदले में पैसा लिया, तो एबीसी लिमिटेड को बताना पड़ेगा कि ये पैसे का रीपेमेंट कब होगा, कि आखिर ये प्रेफरेंस शेयर रिडीम कब होंगे। डन। अब अगर आप प्रेफरेंस शेयर रिडीम कर रहे हो तो एक सेक्शन अप्लाई होता है और उस सेक्शन का नाम क्या है? सेक्शन 55। ओके, उस सेक्शन का नाम क्या है? सेक्शन 55। सेक्शन 55 क्या बोलता है कि एक कंपनी अगर उसके आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में लिखा हुआ है कि वो प्रेफरेंस शेयर इशू कर सकती है, तब ही जाके वो इशू करेगी। मतलब आपके आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में एओए में जब तक ये ना लिखा हो कि कंपनी प्रेफरेंस शेयर इशू कर सकती है, तब तक आप इशू कर सकते हो क्या? नहीं। अच्छा, ये जो प्रेफरेंस शेयर आप इशू कर रहे हो आपको ये रिडीम करना पड़ेगा। इसका मतलब आज आपने पैसा लिया है, बदले में प्रेफरेंस शेयर दिया है, फ्यूचर में आप अपने प्रेफरेंस शेयर वापस लोगे और पैसा वापस करोगे। तो ये जो समय है, ये समय 20 साल से ज्यादा नहीं हो सकता। तो आज के तारीख में जो प्रेफरेंस शेयर है वो मैक्सिमम कितने समय के लिए इशू किए जाते हैं? 20 इयर्स तक। 20 साल के अंदर प्रेफरेंस शेयर वापस लेने पड़ेंगे और पैसा वापस देना पड़ेगा। अलाइंड है? अब जो भी शेयर आप रिडीम करोगे, एवरीवन विथ मी, सबसे इंपॉर्टेंट, प्रेफरेंस शेयर जो रिडीम होंगे वो कौन से होंगे? वो fully paid up preference share ही रिडीम हो सकते। सर पार्टली पेड अप है तो नहीं हो सकते। सर किसी ने पैसा नहीं दिया, उस पर कॉल्स इन अरियर्स है, नहीं हो सकते रिडीम। सौ बात की एक बात, आप कौन से प्रेफरेंस शेयर को रिडीम कर सकते हो जो कि फुल्ली पेड अप है। डन। अब आप जब रिडीम करोगे तो एज पर सेक्शन 55 ये दोनों में से कोई एक चीज या कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ करके आप रिडीम करोगे। कैसे? या तो आप अपने डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट को कम करोगे, जैसे हम बोनस शेयर का इशू कर रहे थे तो हमने CRR, security premium, general reserve, profit and loss को डेबिट किया था और बोनस को क्रेडिट किया था, फिर बोनस डेबिट टू इक्विटी। तो मतलब हुआ क्या था, हमने अपने प्रॉफिट्स को कम किया था, रिजर्व्स को कम किया था और इक्विटी शेयर को बढ़ा दिया था। वैसे ही, वैसे ही लॉ बोलता है कि अगर तुम्हें प्रेफरेंस शेयर रिडीम करना है तो दो तरीके हैं, टेक्निकली तीन तरीके हैं। पहला तरीका, तुम्हारे प्रॉफिट को कम करो, डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट को यहां पे लिख देता हूं मैं, डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट को कम करो और एक रिजर्व बनाओ। वो रिजर्व क्या है? Capital redemption reserve. और कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व सिर्फ और सिर्फ बोनस शेयर देने के काम आता है। इसीलिए बोनस शेयर का जो चैप्टर हमने लास्ट lecture में देखा था, सबसे पहले हम किसको डेबिट करते हैं? सीआरआर को, because CRR का यूज ही क्या है, वो बोनस शेयर्स देने के लिए काम आता है। दूसरा, या तो आप, आपको प्रेफरेंस शेयर रिडीम करना है, यस, तो प्रेफरेंस शेयर रिडीम करना है तो एक काम करो, इक्विटी शेयर इशू करो, जो इशू करके पैसा आएगा वो पैसे से प्रेफरेंस शेयर का पैसा चुका देना है। मतलब मैंने इक्विटी शेयर दिए, बदले में पैसा लिया, अब इस पैसे का क्या कर रहा हूं, प्रेफरेंस शेयर वालों को दे रहा हूं और अपना प्रेफरेंस शेयर वापस ले रहा हूं। तो या तो आप सीआरआर क्रिएट करो या तो आप फ्रेश इक्विटी शेयर इशू करो ताकि वो इशू करके आपको पैसा आ जाए और पैसे से आप रीपेमेंट कर दो, रिडीम कर दो प्रेफरेंस शेयर का। या तीसरा ए एंड बी का कॉम्बिनेशन। और एग्जाम में सबसे ज्यादा क्या पूछा जा सकता है? ए और बी का कॉम्बिनेशन। अच्छा, सेक्शन 55 ने दो बातें बोली है कि भाई साहब या तो तुम डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट को यूज करो। सर डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट क्या होता है? वो प्रॉफिट जो डिविडेंड बांटने के काम आता है। डन। या तो तुम फ्रेश इक्विटी शेयर इशू करो। सेक्शन 55 ने ये नहीं कहा कि तुम फ्रेश डिबेंचर इशू करो और बदले में तुम प्रेफरेंस शेयर का रीपेमेंट कर दो, ये नहीं कहा। तो fresh issue of debenture section 55 के कंप्लायंस में सेक्शन 55 की पूर्ति करने के काम नहीं आता है। डन, सॉलिड है। If a company redeems debenture out of profit the amount equal to, ये ठीक है, ये तो ठीक है। Amount to be transfer to CRR सबसे इंपॉर्टेंट है। सीआरआर में आप कितना अमाउंट ट्रांसफर करोगे? अभी आपको लग रहा होगा यार वापस से लॉ आ गया, ये लाइन को ध्यान रखना बस। Face value of shares redeemed में से आप क्या माइनस करोगे? Face value of fresh equity share. तो आपको क्या पता चल जाएगा कितने का सीआरआर बनाना है, कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व कितने का बनाना है। ओके सर, ये क्या है, इसके बारे में ना मैं आगे कंटिन्यू करूंगा अपना कि ये क्या बोलना चाह रहे हैं, because यहां पे सेक्शन 133 भी साथ में है, सेक्शन 55 के साथ सेक्शन 133 भी है। डन। ओके, सीआरआर क्यों बनाया जाता है, कैपिटल रिडम्पशन क्यों बनाया जाता है, रिजर्व्स, कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व क्यों बनाया जाता है, थोड़ा सा एक बार समझ के चलते हैं। देखो बेटा, सीआरआर, एक काम करते हैं, इधर आते हैं, ये पूरा लिखा हुआ है। सीआरआर क्या करता है? अच्छा, सबसे पहले डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट क्या होते हैं?
तुम्हें लग रहा होगा यार सीआरआर आखिर सीआरआर आखिर कैसे मदद कर रहा है। Fresh issue of equity share से तो मैं समझ गया, इक्विटी शेयर इशू किया, वहां से पैसा आया, प्रेफरेंस शेयर को रिडीम कर दिया, मतलब प्रेफरेंस शेयर का रीपेमेंट कर दिया, ये तो हमको समझ गया। बट यार सीआरआर कैसे हेल्प कर रहा है? देखो, डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट क्या होते हैं? वो profit which can be used to distribute dividend. अच्छा, ओके, जब भी कंपनी डिविडेंड पे करती है, whenever company pays dividend, तो जब भी कंपनी डिविडेंड पे करती है तो क्या होता है? आपका डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट कम होगा। बिकॉज डिविडेंड क्या होता है? डिविडेंड क्या होता है? कंपनी के प्रॉफिट शेयर होल्डर के बीच में बांटना। तो आपने कंपनी के प्रॉफिट का बंटवारा कर दिया तो आपका डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट भी कम हो जाएगा, and the most important is आपका बैंक बैलेंस भी कम हो जाएगा। क्या होगा? आपका बैंक बैलेंस भी कम हो जाएगा। और अगर बैंक बैलेंस कम हो गया तो क्या आपके पास इनफ पैसा है क्या? इनफ पैसे की लिक्विडिटी है क्या कि आप प्रेफरेंस शेयर वालों को रिडीम कर सको? शायद ना। तो अब लॉ क्या बोल रहा है? टू रिडीम प्रेफरेंस शेयर, पहला ऑप्शन सीआरआर क्रिएट करो। क्या करो? सीआरआर क्रिएट करो। अच्छा, जब मैं सीआरआर क्रिएट करूंगा तो क्या होगा? मेरा डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट तो कम होगा ही होगा। अच्छा, डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट कम होगा, लेकिन क्या मेरा बैंक बैलेंस कम हो रहा है क्या? नहीं, मैं एक रिजर्व बना रहा हूं सीआरआर। अब क्या हुआ? डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट कम हो गया तो ऑटोमेटिकली डिविडेंड कम बटेगा, डिविडेंड कम बटेगा तो ऑटोमेटिकली आपका बैंक बैलेंस ज्यादा कम नहीं होगा। बैंक बैलेंस कुछ ना कुछ तो कम होगा, लेकिन जो पहले ज्यादा कम हो सकता था वो होगा क्या? नहीं। मैं एक बार रिपीट कर रहा हूं, सीआरआर का थॉट प्रोसेस क्या है। देखो बेटा, कंपनी क्या करेगी, कंपनी के पास बहुत सारा डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट पड़ा हुआ है। वो क्या करेगी, डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट को डिविडेंड के नाम से बांट देगी। तो जब भी कंपनी डिविडेंड बांटती है तो आपका डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट भी कम होता है और आपका बैंक बैलेंस भी कम होता है। बैंक बैलेंस कम हो रहा है मतलब कहीं ना कहीं कोर्ट को, लॉ को यह लग रहा है कि यार फ्यूचर में ना ये लोग शायद वो प्रेफरेंस शेयर वालों को पैसा नहीं दे पाएंगे, तो एक काम करो, प्रोविजन बनाओ कि तुम्हें अगर प्रेफरेंस शेयर को रिडीम करना है तो सीआरआर बनाना पड़ेगा। जब आप सीआरआर बनाते हो तो आपका डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट कम हो जाता है और सीआरआर क्रिएट हो जाता है। डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट कम तो डिविडेंड कम, डिविडेंड कम तो बैंक बैलेंस क्या ज्यादा माइनस होगा क्या? नहीं। क्या आपके जेब से ज्यादा पैसा जाएगा क्या? नहीं। क्या कंपनी के जेब से ज्यादा पैसा जाएगा क्या? नहीं। तो कहीं ना कहीं सीआरआर बनाने की वजह से बैंक बैलेंस कुछ हद तक बच गया कंपनी के बाहर जाने से। I repeat, bank में जो रोकड़ा पड़ा था वो कुछ हद तक कंपनी के पास ही बच गया, बाहर नहीं गया। वो पैसा कंपनी के पास ही पड़ा हुआ है। अब कंपनी उस पैसे को यूज करेगी प्रेफरेंस शेयर वालों को रिडीम करने के लिए। लॉजिक समझा आपको सीआरआर क्यों क्रिएट हुआ? कुछ नहीं, एक कहावत सुनना, आज जो पैसा आपने बचा लिया मान लेना वो पैसा आपने कमा लिया। Rupee save today is rupee earned today. अगर आपने एक रुपया भी बचा लिया तो मानना आपने एक रुपया कमा लिया। वैसे ही लॉ बोलता है कि सीआरआर बनाने के वजह से पहले जहां पे दस रुपए का डिविडेंड जा रहा था, दस रुपए से बैंक बैलेंस कम हो रहा था, सीआरआर बनाने की वजह से बैंक बैलेंस सिर्फ दो रुपए का कम हुआ। तो हमने आठ रुपए को प्रोटेक्ट कर लिया, हमने आठ रुपए को प्रोटेक्ट कर लिया और हमने अपनी लिक्विडिटी बचा ली। सबको अलाइंड है? ओके, तो अब आप पढ़ो। It requires Section 55 of the Companies Act 2013 deals with the provision relating to redemption of preference share. This section secures interest of outsiders oblique preference shareholders. ठीक है, तो सेक्शन 55 बोलता है कि या तो आप फ्रेश इक्विटी शेयर इशू करो प्रेफरेंस शेयर रिडीम करने के लिए, या आप डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट को कम करो ताकि आप उससे सीआरआर बना सको। तो सीधी सीधी बात है, या तो इक्विटी शेयर इशू करके पैसा लाओ या तो सीआरआर क्रिएट करके पैसा बाहर जाने से बचाओ। सीधी सीधी बात है, इक्विटी शेयर इशू करो, पैसा लाओ, या फिर सीआरआर क्रिएट करो और जो पैसा बाहर जाना है उसे बचाओ, उसे रोक लो। अलाइंड है? ओके। अब सीधी सीधी बात है, ये क्या लिखा हुआ है मैं आपके साथ में डिस्कस करूंगा आगे। सेक्शन 52 रेड विद सेक्शन 133, ये हम आगे पढ़ेंगे थोड़े टाइम के बाद ही। सेक्शन 55 क्या बोलता है कि जो face value of preference share आप रिडीम करने वाले हो, ये फेस वैल्यू का जुगाड़ या तो आप इक्विटी शेयर इशू कर लो, फ्रेश इक्विटी शेयर इशू कर लो, और, और आपका face value of fresh equity share shall be equal to face value of preference share redeemed. ये हो गया आपका ऑप्शन नंबर 1। ठीक है। ऑप्शन नंबर 2, या तो आप सीआरआर क्रिएट कर लो। तो सीआरआर क्रिएट करने का मतलब आपका capital redemption reserve shall be equal to face value of preference share redeemed. या third option, fresh equity share plus CRR का कॉम्बो, कि दोनों को यूज कर लो, दोनों को मिली भगत में यूज कर लो, सॉर्टेड है। तो यहां पे फ्रेश इक्विटी शेयर इशू करके जो पैसा आया plus CRR, that is distributable profit convert होके जो सीआरआर में आया, shall be equal to face value of preference share redeemed.
ये तीन कॉम्बिनेशन में आपका पूरा चैप्टर चलता है। Done. Hinduja company limited had 5008% preference shares, कौन से वाले? Redeemable of 100 each, fully paid up. The company decided to redeem these shares at par by issue of sufficient number of equity shares of rupees 10 each, fully paid up at par. तो सौ बात की एक बात, कितना पैसा चुकाना है, कितने कितने हैं? 5000 प्रेफरेंस शेयर है और हर प्रेफरेंस शेयर 100 रुपए पे रिडीम हो रहा है, तो टोटल कितना हो गया? 5 लाख। Therefore number of equity share equal to, अब मेरे को बात बताओ, आप किसको कंप्लाई कर रहे हो? सर हम इक्विटी शेयर इशू कर रहे हैं, हम फ्रेश इशू कर रहे हैं, और उस फ्रेश इशू का जब पैसा आएगा तो हम उससे प्रेफरेंस शेयर को रिडीम कर देंगे। ये कौन बोलता है? सेक्शन 55। तो जब भी आप सेक्शन 55 के कंप्लायंस की बात करोगे, जब भी आप सेक्शन 55 को सेटिस्फाई करने की कोशिश करोगे, तो हमेशा आपको किससे डिवाइड करना है? फेस वैल्यू से। किससे डिवाइड करना है आपको? फेस वैल्यू से। हमेशा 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 सेक्शन 55 को सेटिस्फाई करना है तो किससे डिवाइड करोगे? फेस वैल्यू से। अगर मेरा यहां पे इशू प्राइस 50 रुपए होता था, बट फिर भी मैं डिवाइड किससे करता था? फेस वैल्यू से ही। तो मुझे कितने इक्विटी शेयर इशू करने हैं? 50,000 इक्विटी शेयर इशू करने हैं। पहले लॉ का कंप्लायंस, फिर रिडम्पशन। तो हमने सेक्शन 55 को कंप्लाई कर दिया, बैंक अकाउंट डेबिट। अच्छा, अब आपको एक बात बताऊं, हम फ्रेश इक्विटी शेयर इशू कर रहे हैं, क्या हमको पैसा वन शॉट में मिल रहा है? यस, वन शॉट में मिल रहा है। तो टेक्निकली जब भी आप इक्विटी शेयर इशू करते हो और पैसा वन शॉट में मिलता है, तो एंट्री क्या आनी चाहिए? Bank account debit to equity share application and allotment account. कितना?
पचास हजार इक्विटी शेयर इशू किया, वही सब्सक्राइब्ड है, वही मेरा अलॉटेड है, तो ये हो गया पांच लाख रुपए। अप्लाइड इनटू आईपी, मेरे पचास हजार इक्विटी शेयर इशूड है, वही मेरे अप्लाइड है और वही मेरे अलॉटेड है, ठीक है। Equity share application and allotment account debit to equity share capital account. एक शेयर कैपिटल अकाउंट में हमेशा क्या जाएगा? Face value. फेस वैल्यू मेरी कितनी है? दस रुपए। कितने शेयर्स है? पचास हजार। पचास हजार इंटू दस, पांच lakh. Allotted into face value, ठीक है। अब प्रेफरेंस शेयर को रिडीम करो, पहले पैसा आएगा फिर रिडम्पशन की बातें होंगी, ठीक है। तो अब सर जब हम शेयर देते हैं तो शेयर कैपिटल को क्रेडिट करते हैं, जब शेयर वापस ले रहे हैं, रिडीम कर रहे हैं, तो हम क्या करेंगे? शेयर को डेबिट करेंगे। Eight percent redeemable preference share account debit to preference share holder account. कितना पैसा चुकाना है? पांच लाख रुपए चुकाना है, क्योंकि रिडम्पशन पार पर ही है। चलो बढ़िया, ओके। फिर आप क्या करोगे? Preference share holder account debit to bank, पांच लाख, पांच लाख। ओके, अब मैं आपको दिखाना चाहता हूं icai ने क्या किया है। icai ने डायरेक्ट एंट्री मार दिया है, bank account debit to equity share capital. Sorted है। icai ने डायरेक्ट एंट्री मार दिया है, जबकि हमने खुद सीखा है कि यार जब भी आप वन शॉट में पैसा इशू करते हो तो पहले bank account debit to equity share application allotment account, फिर share application allotment account debit to share capital. ये हमने सीखा है शेयर कैपिटल चैप्टर के अंदर, बट यहां पे उन्होंने डायरेक्ट किया है। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा? हमें भी जो icai कर रहा है वही अडॉप्ट करोगे तो अच्छा। क्लियर सर? जो आपने लिखा वो सही है क्या? हंड्रेड परसेंट सही है, कोई मना नहीं कर सकता।
अलाइंड है क्या यहाँ पे सबके सब? icai ने जो किया है वो मैंने आपको दिखा दिया, मैंने जो किया है वो भी सही है, दोनों सही है, ठीक है। बट हम वेटेज किसको ज्यादा देते हैं? icai जो करता है उसको वेटेज ज्यादा देते हैं, इवन दो ये चीज हमने सीखी हुई है पिछले टू पिछले चैप्टर में ही। डन है क्या यहाँ पे राजा? सॉर्टेड? चल, तो आप सीधा एक ही एंट्री मार सकते हो, bank account debit to equity share capital 5 lakh. Okay, चल नेक्स्ट क्वेश्चन। अब मैं चाहता हूं ये क्वेश्चन आप वापस पढ़े। पढ़ लिया? अरे पॉज करना चाहिए ना, करो पॉज करो, जब मैं पीछे हटा था। लो पॉज करो, कर दिया, चलो स्टार्ट करते हैं। C Limited had 10,000 10% redeemable preference shares of 100 each fully paid up. कौन से शेयर रिडीम हो सकते हैं जो फुल्ली पेड अप है? तो क्या ये फुल्ली पेड अप है? Yes. The company decided to redeem this preference share at par. तो प्रेफरेंस शेयर जो रिडीम हो रहे हैं वो कैसे हो रहे हैं? पार पे रिडीम हो रहे हैं, by issue of sufficient number of equity share. तो सेक्शन 55 को कंप्लाई करने के लिए मैं इक्विटी शेयर इशू कर रहा हूं of 10 each at a premium of 12 per share. तो मेरा इशू प्राइस क्या है? इक्विटी शेयर का इशू प्राइस क्या है? 12 रुपए, और मेरा फेस वैल्यू क्या है? 2 रुपए। सबसे पहले प्रेफरेंस शेयर को रिडीम करना है, तो क्या हिसाब किताब है? 10,000 प्रेफरेंस शेयर्स और क्या भाव का? 100 रुपए ईच, that is एक दो तीन चार पांच छह, एक दो तीन चार पांच छह, दस लाख, that is 10 lakh. Okay, अब सेक्शन 55 को कंप्लाई करना है। नंबर ऑफ इक्विटी शेयर, यहां पे क्या हो रहा है? मैं फ्रेश इक्विटी शेयर इशू कर रहा हूं और उससे मैं प्रेफरेंस शेयर को रिडीम कर रहा हूं 10 लाख। और जब भी सेक्शन 55 का कंप्लायंस रहेगा आपको किससे डिवाइड करना पड़ेगा? फेस वैल्यू से। और मेरी फेस वैल्यू कितनी है? 10 रुपए। प्रीमियम कितना है? 2 रुपए। फेस वैल्यू कितनी है मेरी? 10 रुपए पर शेयर।
Okay sir, that is, that is 10 lakh divided by 10, 1 lakh equity share. कितना? 1 लाख इक्विटी शेयर। ओके ठीक है राजा, सॉर्टेड। चलो अब जर्नल एंट्री पास करते हैं, वापस से वही डायरेक्ट एंट्री। अब जो icai कर रहा है हम वही कर लेते हैं, हालांकि हमने सीखा है कि वो करना सही नहीं है, बट स्टिल icai जो कर रहा है वो हम कर लेते हैं। जब हम बैचेस के अंदर पढ़ेंगे हम डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन लेंगे कि आखिर icai ने जो किया है उसका क्या, भाई वो भी सही है, नेट इफेक्ट एंट्री का वही आएगा। Done. Bank account debit to सीधा सीधा इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट। चलो कितने शेयर इशू हो रहे हैं? 1 लाख इक्विटी शेयर, और हर शेयर का क्या भाव है? 12 रुपए। तो मुझे कितना पैसा मिल रहा है? 12 लाख रुपए मिल रहा है। कितना पैसा मिल रहा है? 12 लाख रुपए। शेयर कैपिटल में क्या जाएगा? जितने शेयर हम अलॉट करेंगे into face value. Face value कितना है मेरा? 10 रुपए, तो कितना आ गया? 10 lakh. And to security premium account कितना? 2 लाख। फिर हम क्या करेंगे? ऑब्वियसली प्रेफरेंस शेयर को रिडीम करना है। 10% redeemable preference share account debit, 10% redeemable preference share account debit to, to preference share holder account. कितना पे करना है इन्हें? 10 लाख रुपए ही पे करना है। फिर preference share holder account debit, preference share holder account debit to bank कितना? 10 लाख।
हो गया भाई, डन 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 डन। चल next question. Okay next question एक बार पढ़ेंगे सबके सब अच्छे से। अच्छा राजा, इस क्वेश्चन में आपको अजीब क्या दिखा? अगर कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताओगे तो मैं समझ पाऊंगा कि आपको समझा या नहीं समझा। इस क्वेश्चन में कुछ अजीब था। ये क्वेश्चन पढ़ते एक बार। G India Limited had 9010% redeemable preference shares of 10 each, fully paid up, done. तो प्रेफरेंस शेयर का वैल्यू कितना है? 9000 preference shares of 10 each, that is 90,000। 9000 into 10. The company decided to redeem these shares at par by issue of sufficient number of equity shares. आप इशू कर रहे हो इक्विटी शेयर को at rupees 9 each fully paid up. अब मुझे बात बताओ, ये 9 रुपए फेस वैल्यू है कि क्या है? सर मैं समझ नहीं पा रहा हूं, मेरे पास डिटेल्ड ही नहीं है कि ये 9 रुपए फेस वैल्यू है कि ये 9 रुपए मेरा इशू प्राइस है। ओके, मैं समझ नहीं पा रहा हूं। तो अब देखो बेटा, एक सिंपल सी चीज बता दे रहा हूं आपको मैं। जब भी आप सेक्शन 55 को कंप्लाई करोगे, कभी-कभी क्वेश्चन आपको ऐसा मिल सकता है कि क्वेश्चन आपको बोल रहा है इक्विटी शेयर डिस्काउंट पे इशू किए, ऐसा कभी-कभी आपको मिल सकता है। तो सेक्शन 55 कंप्लाई करने के लिए फेस वैल्यू और issue price whichever is lower से आप क्या करोगे, डिवाइड करोगे। तो यहां पे अगर मैं मान लूं, अगर मैं यहां पे अज्यूम कर लूं मेरा फेस वैल्यू 10 रुपए है, मेरा इशू प्राइस 9 रुपए, हालांकि आप शेयर्स को डिस्काउंट पे इशू नहीं कर सकते हो, whichever is lower that is 9 रुपए से डिवाइड होगा। क्यों कभी क्वेश्चन आपको दे सकता है कि शेयर्स आपने डिस्काउंट पे इशू कर दिए, कुछ भी हो सकता है। हाँ, थोड़ा सा प्रिपेयर्ड रहना। वैसे तो फेस वैल्यू से डिवाइड होता है, बट क्या ये 9 रुपए मेरा फेस वैल्यू है क्या? गिवन तो नहीं है। अगर ये 9 रुपए मेरा इशू प्राइस है, फेस वैल्यू गिवन नहीं है, तो मैं क्या करूंगा, मैं मजबूर हूं, मेरे को किससे डिवाइड करना पड़ेगा, 9 रुपए से ही डिवाइड करना पड़ेगा। ठीक है, पिछले क्वेश्चन में फेस वैल्यू कितना है? दस रुपए, इशू प्राइस क्या है? बारह रुपए, विच एवर इज लोअर दस रुपए, बट ऑब्वियस सेक्शन 55। ये सब चीजें सेक्शन 55 में नहीं लिखी है, ये मेरे खुद के इंटरप्रिटेशंस दे रहा हूं आपको ताकि आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में इजी रहे और कुछ नहीं। डिवाइड बाय फेस वैल्यू, ये आपके 99% सिनेरियो में अप्लाई होगा, लेकिन कोई एक आधा सिनेरियो ऐसा आ सकता है कि आपका इशू प्राइस आपके फेस वैल्यू से कम है, तो इन दैट सिनेरियो हम बोलेंगे हमने शेयर्स डिस्काउंट पे दिए हैं और जो डिस्काउंटेड रेट है उससे डिवाइड कर देंगे। ओके, नब्बे हजार डिवाइड बाय नौ, that is ten thousand equity share. तो bank account debit, bank account debit to equity share capital नब्बे हजार, फिर ten percent redeemable preference share account debit to preference share holder, preference share holder to bank. Simple. अब सर अगर प्रेफरेंस शेयर रिडीम पे, अगर हमें प्रीमियम पे रिडीम करना है तो क्या, उसके बारे में बात करेंगे। हमेशा बेटा जब हम ये कैलकुलेट करते हैं ना number of equity share, CRR, section 55, हमेशा हमें किसको ध्यान देना पड़ता है? फेस वैल्यू को। तो हमें हमेशा face value of preference share to be redeemed दिमाग में रख के काम करना पड़ता है। ठीक है, चलो। The following is the extract of balance sheet of ABC limited. यहां पे हम सीखेंगे, अभी तक हमने क्या सीखा? अभी हमने सीखा कि हमने इक्विटी शेयर को इशू किया और प्रेफरेंस शेयर को रिडीम किया। फिर हमने एक एग्जांपल लिया जिसमें सीआरआर और इक्विटी शेयर दोनों थे। हमें नहीं समझा सर, ठीक है, मैंने उसको इग्नोर मार दिया, उसको हम वापस से रिपीट देखेंगे। अब हम आ रहे हैं एक क्वेश्चन जो कि सिर्फ कॉन्सेंट्रेट करेगा सीआरआर को यूज करना प्रेफरेंस शेयर के रिडम्पशन के लिए। तो जो इससे पहले हमने किया उसको भूल जाओ, ओके, वो वो क्वेश्चन पे हम वापस चलेंगे। बट इंपॉर्टेंट क्या, अभी तक हमने ये सीखा कि हमें face value of preference share जो रिडीम होने वाला है उसको देखना है, और उसको हमेशा डिवाइड किससे करेंगे हम? 99% सिनारियो में फेस वैल्यू से ही डिवाइड करेंगे। लेकिन कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि शेयर्स डिस्काउंट पे इशू कर दी जाए, ऐसा क्वेश्चन में गिवन हो, तो हमें क्या करना है, फेस वैल्यू 10 है, डिस्काउंटेड भाव 9 रुपए है, तो मेरे को 9 रुपए से डिवाइड करना पड़ेगा। ऐसा रेयर हो सकता है, icai ऐसा कभी गलती करेगा नहीं, बट स्टिल मेरा काम था इसलिए मैंने आपको बता दिया। ठीक है राजा, चलो, the following are the extract of balance sheet of ABC Limited as on 31st December 2022. ठीक है, the share capital was 40,000 equity shares of 10 each fully paid up. So 40,000 into 10, that is 4 lakh rupees. 1,000 10% redeemable preference shares of 100 each. तो जब 1000 preference shares into 100, तो फेस वैल्यू कितना हो गया? 1 लाख। रिजर्व्स एंड सरप्लस, क्या कैपिटल रिजर्व आपका डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट होता है क्या? नहीं सर, ये कब से डिस्ट्रीब्यूटेबल बन गया? क्या सिक्योरिटी प्रीमियम डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट होता है? अरे बिल्कुल नहीं रे भाई। Free reserves are the reserves जो कि डिस्ट्रीब्यूटेबल होते हैं। क्या जनरल रिजर्व डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट है? यस सर, ये है। क्या profit and loss account distributable है? यस सर, यही तो है। ये दोनों मेरे क्या है? Distributable profits. तो मेरा डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट का टोटल क्या है? इक्वल टू जनरल रिजर्व का 75,000 और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का 35,000, total 1 lakh. Okay, on 1st January 2023, the board of directors decided to redeem the preference share at par by utilization of reserves. ठीक है सर, डन। मेरा कैलकुलेशन शुरू होता है सबसे पहले सेक्शन 55 का कंप्लायंस। सेक्शन 55 जैसे ही आया आपके दिमाग में फेस वैल्यू, फेस वैल्यू आ जाना चाहिए। Face value of preference share to be redeemed equal to rupees 1 lakh. 1000 preference share. अब देखो, क्या मैं फ्रेश इक्विटी शेयर इशू कर रहा हूं क्या? नहीं। मैं क्या कर रहा हूं? मैं डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट चेक कर रहा हूं कितना है। मेरा डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट 1,10,000 रुपए है। मेरा डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट कितना है? 1,10,000 रुपए है। ठीक है भाई, डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट 1,10,000 है, सॉर्टेड। लेस जनरल रिजर्व, जनरल रिजर्व कितने का है? 75,000 का। टोटल 1 लाख रुपए का चाहिए। या तो फ्रेश इक्विटी शेयर करके लाओ या तो डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट रखो। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, अच्छा चाहिए कितना? 25,000 रुपए। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट कितना है? 35,000, तो 25,000 वहां से आ गया। तो क्या ये जीरो हो गया? यस, मतलब मेरा सेक्शन 55 कंप्लाई हो गया। ओके ठीक है, तो अब आपकी जर्नल एंट्री क्या होगी? सीआरआर एक रिजर्व है तो सीआरआर क्रेडिट होगा। हम डेबिट किसको करेंगे? जनरल रिजर्व अकाउंट डेबिट, और किसको डेबिट करेंगे? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को डेबिट करेंगे। कितना कितना? जनरल रिजर्व 75,000 एंड 25,000 प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। एक बार मैं आपको क्विक रिकैप देता हूं। सेक्शन 55 क्या बोलता है कि जो face value of preference share, इसको अलग से लिख देता है। सेक्शन 55 क्या बोलता है कि जो face value of preference share आप रिडीम करने वाले हो, ये फेस वैल्यू का जुगाड़ या तो आप इक्विटी शेयर इशू कर लो, फ्रेश इक्विटी शेयर इशू कर लो, और, और आपका face value of fresh equity share shall be equal to face value of preference share redeemed. ये हो गया आपका ऑप्शन नंबर 1। ठीक है, ऑप्शन नंबर 2, या तो आप सीआरआर क्रिएट कर लो। तो सीआरआर क्रिएट करने का मतलब आपका capital redemption reserve shall be equal to face value of preference share redeemed. या थर्ड ऑप्शन, Fresh equity share plus CRR का कॉम्बो, कि दोनों को यूज कर लो, दोनों को मिली भगत में यूज कर लो, सॉर्टेड है। तो यहां पे फ्रेश इक्विटी शेयर इशू करके जो पैसा आया plus CRR, that is distributable profit convert होके जो सीआरआर में आया, shall be equal to face value of preference share redeemed. ये तीन कॉम्बिनेशन में आपका पूरा चैप्टर चलता है। डन। यहां पे क्या हुआ? यहां पे CRR was equal to face value of preference share redeemed. CRR was equal to face value of preference shares redeemed. ठीक है, डन। चल यहां पे आते हैं, क्रिएट करते हैं CRR. General reserve account debit. अच्छा, journal entry in the books of आप लिख देना ऊपर, ठीक है। Profit and loss account debit to capital redemption reserve. ठीक है, जनरल रिजर्व कितना यूज कर रहे हैं हम? 75,000। इस क्वेश्चन में जो सीआरआर है वो मेरा face value of preference share redeem से मैच कर रहा है, तो बाकी का 25,000 कहां से आएगा? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से। कहां से आएगा? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से। ठीक है, 10% redeemable preference share, 10% redeemable preference share account debit to, to preference share holder account, कितना? 1 लाख। फिर preference share holder account debit to bank एक लाख रुपया। ओके, सॉर्टेड। ये इसका सोल्यूशन अगर किसी को चाहिए तो। सर यहां पे तो सीआरआर की एंट्री आखिर में की गई है, आपको सबसे पहले करना है, ये याद रखना, आपको सबसे पहले करना है। मैं icai से वाकिफ रखूं ना रखूं, मैं उनके साथ कंसेंसस मेरा हो ना हो, मेरा अग्रीमेंट हो ना हो, बट मैं यहां पे बोलूंगा पहले लॉ का कंप्लायंस देखो, पहले ये वाली एंट्री मारो, फिर इस redemption की एंट्री मारना, कोई दिक्कत नहीं है। डन। चलो next question. C Limited has 3012% redeemable preference shares of 100 each. जहां पे मुझे icai के हिसाब से चलना है वहां मैं बोल देता हूं, जहां नहीं चलना है वो भी बोल रहा हूं। C Limited had 3012% redeemable preference shares of 100 each, fully paid up. The company had to redeem this share at a premium of 10%. It was decided by the company to issue the following: 25,000 equity shares of 10 each at par. सबसे पहले face value of preference share redeemed, या आप बोल सकते हो to be redeemed. Face value of preference share to be redeemed, face value बोल रहा हूं, हाँ, तीन हजार इंटू सौ, that is rupees तीन लाख। अब कंपनी ने बोला कि हम इशू कर रहे हैं पच्चीस हजार equity share of ten each at par, face value of fresh issue equal to पच्चीस हजार इंटू दस, that is ढाई लाख। अच्छा मुझे बात बताओ, क्या डिबेंचर का इशू सेक्शन 55 के कंप्लायंस में काम आएगा क्या मेरे? नहीं, बिल्कुल काम नहीं आएगा। The issue was fully subscribed and all the money, all the amount was received in full. In full मतलब एक साथ। The payment was duly made, the company had sufficient profit. ये लाइन क्यों बोली है पता है? ऑब्जर्व करो, सेक्शन 55 के तीन ऑप्शन है। Face value of equity share shall be equal to face value of preference share redeemed, या तो CRR shall be equal to face value of preference share redeem, या तो कॉम्बो। अब यहां पे आपका face value of preference shares कितना है? तीन लाख। कितना है? तीन lakh. Face value of equity share कितना है? ढाई lakh. Face value of preference share to be redeem कितना है? तीन लाख। क्या ये दोनों मैच कर रहा है क्या? नहीं। तो मुझे बैलेंस के लिए क्या बनाना पड़ेगा? सीआरआर। तो सीआरआर कितना क्रिएट करना पड़ेगा? पचास हजार रुपए। सीआरआर कितना क्रिएट करना पड़ेगा? सीआरआर क्रिएट करना पड़ेगा पचास हजार रुपए का। और सीआरआर किससे क्रिएट होता है? डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट से। इसलिए ये लाइन दी गई है कि कंपनी के पास सफिशिएंट प्रॉफिट है कि वो ये सब झेल सके। डन, अलाइंड है, सॉर्टेड। चल अब सबसे पहले सब यहां पे ध्यान देंगे, एक बार देख लो। इक्विटी शेयर ढाई लाख का, सीआरआर कितने का आया? ओके, मेरे लिए पहले किसका कंप्लायंस रहेगा? सेक्शन 55 का। तो चलो बैंक अकाउंट डेबिट और icai डायरेक्टली काहे का टू शेयर एप्लीकेशन। मैं अगर icai होता था तो bank account debit to equity share application allotment account, फिर equity share application allotment account debit to equity share capital. मैं तो ऐसे ही लिखता था, बट मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं मजबूर हूं। सीधा इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट। हालांकि जो हमने बैचेस कंप्लीट किए हुए हैं उनमें मैंने दो एंट्री सिखाई है और मैंने ये भी बताया कि icai क्या कर रहा है यहां पे, क्योंकि ये एक रिविजनरी सेशन है और ये वो बच्चा भी देख सकता है जो बच्चा सितंबर या आगे के सेशंस के लिए अपीयर कर रहा है, तो उनको जो icai कर रहा है वही सिखा दो, उनके लिए वही बेनिफिशियल है। डन। डायरेक्टली क्या आ जाएगा? इक्विटी शेयर कैपिटल। तो इक्विटी शेयर कैपिटल कितने का आ रहा है? ढाई लाख का। ढाई लाख ही क्या है? फेस वैल्यू, और उतने का ही आपका क्या हो रहा है? इशू हो रहा है। ठीक है, फिर आपने डिबेंचर भी इशू किए, तो bank account debit to debenture का रेट क्या है? 14% डिबेंचर अकाउंट, एक हजार इंटू सौ दैट इज एक लाख। क्या ये सेक्शन 55 के कंप्लायंस में आता है क्या? नहीं रे भाई, इसको आप यूज ही नहीं कर सकते हो। फिर अब मैं सेक्शन 55 का कंप्लायंस करूंगा, सीआरआर क्रिएट करूंगा। क्या जनरल रिजर्व अगर कुछ भी दिया हुआ है क्या? नहीं। तो सीआरआर क्रिएट होगा और मैं डेबिट किसको कर दूंगा? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को मैं क्या कर दूंगा? डेबिट कर दूंगा टू कैपिटल redemption रिजर्व। कितना? पचास हजार रुपए का। कितना? पचास हजार रुपए का। चलो अब रिडीम करने की बारी आ गई, सीआरआर भी आ गया, सेक्शन 55 भी कंप्लाई हो गया। ठीक है सर, डन। तो अब कितने हैं? बारह परसेंट तीन लाख, ठीक है, twelve percent redeemable preference share account debit, twelve percent redeemable preference share account debit. क्या ये प्रेफरेंस शेयर को आप प्रीमियम पे रिडीम कर रहे हो? हाँ सर, तो वो प्रीमियम आपके लिए नुकसान है, तो प्रीमियम पेबल ऑन रिडम्पशन या premium on redemption of preference shares आपको क्या करना पड़ेगा? डेबिट करना पड़ेगा। देखो premium on redemption of preference share क्या हो गया? डेबिट हो गया, क्योंकि आपके लिए वो नुकसान है। Premium on redemption of preference share account debit to preference share holder account. Okay, तो भाई साहब फेस वैल्यू कितना है? तीन लाख। प्रीमियम कितना है? दस परसेंट, दैट इज तीस हजार। टोटल मिला के तीन लाख तीस हजार। फिर आप ये पे कर दोगे, preference share holder account debit to bank तीन लाख तीस हजार।
अच्छा, जो premium on redemption of preference share आपने पे किया है वो एक नुकसान है, उसको राइट ऑफ करना पड़ेगा। अब वो घड़ी आ चुकी है जब हमें डिस्कशन करना है सेक्शन 52 एंड सेक्शन 133। लॉ बोलता है कि सिर्फ और सिर्फ अगर किसी कंपनी पे सेक्शन 52 अप्लाई हो रहा है, सेक्शन 133 अप्लाई नहीं हो रहा है, तो उन्होंने जो प्रीमियम ऑन रिडम्पशन हम पे कर रहे हैं तो उसे क्रेडिट करना है क्योंकि हम राइट ऑफ कर रहे हैं। कैसे सर? जब हम पे करते हैं तो प्रीमियम ऑन रिडम्पशन को हम क्या करते हैं? डेबिट करते हैं when we पे। और जब हम राइट ऑफ करेंगे, राइट ऑफ करेंगे मतलब उसे अपना नुकसान मान के कहीं ना कहीं से राइट ऑफ करेंगे, नुकसान मान के डेबिट कर दिया। अब जैसे सारे nominal account profit and loss account में जाते हैं, वैसे ही ये भी एक तरह का नुकसान है, तो राइट ऑफ करने के लिए इसे हमें क्या करना पड़ेगा? क्रेडिट करना पड़ेगा। अगर आप इसे क्रेडिट करोगे तो डेबिट किसको करोगे? अगर सिर्फ और सिर्फ किसी कंपनी पे सेक्शन 52 अप्लाई हो रहा है तो पहले आप, पहले आप सिक्योरिटी प्रीमियम को डेबिट करोगे, फिर आप जनरल रिजर्व को डेबिट करोगे, फिर आप किसे डेबिट करोगे? जनरल रिजर्व अकाउंट को डेबिट करोगे। और अगर आखिर में जनरल रिजर्व भी खत्म हो गया, इतना प्रीमियम आपने पे कर दिया, तो आप किसको डेबिट करोगे? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को। लेकिन अगर किसी कंपनी पे सेक्शन 52 के साथ साथ सेक्शन 133 भी अप्लाई हो गया, तो ऐसे सिनारियो में आप सिक्योरिटी प्रीमियम को यूज नहीं कर सकते to write off premium on redemption. ये सेम चीज यहां लिखी हुई है। सेक्शन 52 ऑफ द कंपनीज एक्ट बताता है, ये आपके थियरी का पॉइंट है, कि जो सिक्योरिटी प्रीमियम है वो किस पर्पस के लिए यूज हो सकता है। हमने इश्यू ऑफ बोनस शेयर देखा है, पहले सीआरआर डेबिट, फिर सिक्योरिटी प्रीमियम का कैश कंपोनेंट लिस्टेड कंपनी के केस में और पूरा टोटल अनलिस्टेड कंपनी के केस में। तो fully paid bonus share issue करने के काम आएगा। यस, इधर आओ, ये point number D, to provide for premium on redemption of redeemable preference share और डिबेंचर ऑफ द कंपनी। मतलब प्रीमियम जब आप पे करते हो नुकसान है, वो नुकसान पहले आपने डेबिट कर दिया, फिर उसको राइट ऑफ करोगे तो क्रेडिट करोगे, नुकसान को क्रेडिट कर दिया राइट ऑफ करते वक्त, तो डेबिट किसको करोगे फिर? सिक्योरिटी प्रीमियम को। ये कब? अगर किसी कंपनी पे सिर्फ सेक्शन 52 अप्लाई हो रहा है, लेकिन अगर किसी कंपनी पे सेक्शन 133 अप्लाई हो गया तो आप सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ करने के लिए यूज नहीं कर सकते। सिंपल। सर क्वेश्चन में तो कभी गिवन रहेगा कभी नहीं गिवन रहेगा। If the question is silent, if question is silent तो बॉस मैं ये अज्यूम करूंगा कि सेक्शन 133 अप्लाई हो रहा है, और जब सेक्शन 133 अप्लाई होगा तो premium on redemption write off करते वक्त आप सिक्योरिटी प्रीमियम को डेबिट करोगे क्या? नहीं करोगे। तो इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में प्रीमियम है ऑन रिडम्पशन, क्या सिक्योरिटी प्रीमियम है? नहीं। अगर होता भी तो भी मैं उसको यूज नहीं करता था, because ये मेरा मानना है कि यहां पे सेक्शन 133 अप्लाई होगा। Premium on redemption of preference share account credit, debit किसको करेंगे? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को डेबिट, क्योंकि जनरल रिजर्व तो दिया नहीं है, 30,000। ओके सॉर्टेड। चल ये जर्नल एंट्रीज आपके सामने है, डन। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैं चाहता हूं ये क्वेश्चन एक बार आप पूरा पढ़े खुद से। चलो पढ़ लिया राजा, mark this question as important.
The capital structure of the company consists of 20,000 equity shares of 10 each, fully paid up, and 1008% redeemable preference shares of 100 each. ये भी आपके फुल्ली पेड अप है। ये हमने इशू कब किए थे? 1 अप्रैल 2021। अनडिस्ट्रीब्यूटेड रिजर्व्स एंड सरप्लस, तो ये क्या हो गया आपका undistributed reserves and surplus should general reserve 80,000 है। चलो इसका नोटिंग कर लेते हैं। वहां पे अनडिस्ट्रीब्यूटेड का मतलब है ये हमारे पास पड़े हुए हैं, हमने इनको डिविडेंड के फॉर्म में अभी तक बांटा नहीं है, चाहो तो बांट सकते हो, ये अभी भी हमारे पास पड़े हुए हैं। Profit and loss account, profit and loss account का कितना बैलेंस है? 20,000। ठीक है। Investment allowance reserve, investment allowance reserve कितने का है? Investment allowance reserve out of which 5,000 not fee for distribution as dividend. Total कितना है? 10,000, लेकिन 10,000 में से 5,000 ऐसा है जिसको आप डिविडेंड के फॉर्म में बांट नहीं सकते, मतलब 5,000 डिस्ट्रीब्यूटेबल है और बाकी का 5,000 डिस्ट्रीब्यूटेबल नहीं है। तो टोटल कितना है? 10,000। 10,000 में से मेरे काम का कितना है? सिर्फ और सिर्फ 5,000, क्योंकि 5,000 डिस्ट्रीब्यूटेबल है और बाकी का 5,000 अनडिस्ट्रीब्यूटेबल है, मतलब आप उसको यूज नहीं कर सकते डिविडेंड बांटने के लिए। Done sir. सिक्योरिटी प्रीमियम 2,000 का है। अच्छा लिख देता हूं आपके लिए, सिक्योरिटी प्रीमियम कितने का है? 2,000। चलो अब आगे, कैश और बैंक है 98,000। कैश और बैंक का बैलेंस कितना है? 98,000। ठीक है भाई, डन। आगे, preference shares are to be redeemed at a premium of 10% face value of preference share to be redeemed.
One thousand preference shares at the rate hundred each, सौ रुपए है ना? यस, तो टोटल मिला के एक लाख। ठीक है, अब प्रीमियम कितना है? प्रीमियम ऑन रिडम्पशन टेन परसेंट है, तो वो कितना है आपका? दस हजार। ठीक है, ये क्वेश्चन है, हर चीज में बारीकी से लिख रहा हूं, नेक्स्ट क्वेश्चन में नहीं लिखूंगा। ठीक है, and for the purpose of redemption the directors are empowered to make fresh issue of equity share at par after utilizing the undistributed profits and surplus, subject to the condition that a sum of twenty thousand shall be retained in general reserve. मतलब अस्सी हजार में से बीस हजार पड़ा रहना चाहिए। ठीक है सर, चल अब सबसे पहले किसका कंप्लायंस देखना है? सेक्शन 55 का कंप्लायंस देखना है। ओके भाई, face value of preference share to be redeemed. अच्छा, क्वेश्चन ने मुझे बताया क्या कितने इक्विटी शेयर इशू करेगा? नहीं, क्वेश्चन ने मुझे बहुत सारे रिजर्व्स की डिटेल दी है। मुझे इसमें से सीआरआर क्रिएट करना चाहिए और अगर कुछ कम ज्यादा हो रहा है तो उसके लिए इक्विटी शेयर इशू कर देंगे। तो face value of preference share to be redeemed, यहां से लिखना बंद करो, समझने की कोशिश करना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज समझा रहा हूं। सर सीक्वेंस क्या है? पहले मैं किसको यूज कर लूंगा? इन्वेस्टमेंट अलाउंस रिजर्व में से कितना यूज कर सकता हूं? पांच हजार ही। कितना यूज कर सकता हूं? पांच हजार, क्योंकि पांच हजार आपका डिस्ट्रीब्यूटेबल है दस हजार में से। ठीक है भाई, तो पांच हजार सीआरआर क्रिएशन के लिए चला गया। अभी मैं क्या कर रहा हूं? सीआरआर क्रिएट कर रहा हूं। ओके, फिर आएगा जनरल रिजर्व। जनरल रिजर्व कितना? अस्सी में से बीस हजार पड़ा रहना चाहिए, तो साठ हजार।
Profit and loss account कितना? 60 और 5, 65। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट 20,000। तो टोटल सीआरआर मेरा कितना बनेगा? सिक्योरिटी प्रीमियम से सीआरआर बन नहीं सकता, तो सीआरआर मेरा कितना बना? 85,000। तो बाकी का 15,000 मैं क्या करूंगा? फ्रेश इक्विटी शेयर का इश्यू करूंगा। Face value of fresh equity share to be issued, क्योंकि सेक्शन 55 कंप्लाई करने के लिए फेस वैल्यू लगता है। अब आपको लग रहा है ना आपने सही किया, गलत किया। सुनो, आपको जस्ट मैंने अभी अभी पढ़ाया कि जो प्रीमियम ऑन रिडम्पशन होता है उसे राइट ऑफ करना पड़ता है सिक्योरिटी प्रीमियम से, जनरल रिजर्व से, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से। और अगर सेक्शन 133 अप्लाई हो गया तो जनरल रिजर्व और फिर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, आप सिक्योरिटी प्रीमियम को यूज नहीं कर सकते। तो आपने यहां पे कैलकुलेशन गलत किया। कैसे? आपके सामने मैं कैलकुलेशन वापस से कर रहा हूं। 80,000 में से 20,000 तो क्वेश्चन ने बोला हाथ नहीं लगा सकते, एंड जो प्रीमियम ऑन रिडम्पशन मैं बाद में क्या करूंगा, general reserve account debit to premium on redemption करूंगा, मतलब मैं जनरल रिजर्व को कम करूंगा। इसका मतलब जब आप सीआरआर क्रिएट करते हो तो सारे एडजस्टमेंट करने के बाद जो प्रॉफिट आएगा या जो रिजर्व्स आएंगे वो रिजर्व्स को यूज करना। तो यहां पे कितना हो जाएगा, यहां पे हो जाएगा 50,000। कितना हो जाएगा? 50,000। डन। तो सीआरआर क्रिएट करते वक्त सारे के सारे एडजस्टमेंट्स कर लेना profit and loss account general reserve में, और उसके बाद आप सीआरआर क्रिएशन की तरफ जाना। तो अब आपका सीआरआर कितने का क्रिएट हुआ? आपका सीआरआर क्रिएट हुआ है 75,000 का। कितने का क्रिएट हुआ है? 75,000 का। तो बैलेंस 25,000 कहां से जुगाड़ होंगे? इक्विटी शेयर इश्यू करके। Therefore number of equity share to be issued. Section 55 का कंप्लायंस है तो डिवाइड बाय किससे होगा? फेस वैल्यू, क्योंकि मेरा फेस वैल्यू और कहीं ना कहीं डिस्काउंट पे तो है नहीं, डिस्काउंट पे होता तो डिस्काउंटेड वाला भाव, बट डिस्काउंट पे है नहीं तो फेस वैल्यू से, फेस वैल्यू है दस रुपए, that is ढाई हजार इक्विटी शेयर। ठीक है राजा, important calculation was this deduction, star mark. ठीक है, डन। चल एंट्री पास करते हैं। सबसे पहले सीआरआर का कंप्लायंस सेक्शन 55 के लिए investment allowance reserve account debit, investment allowance reserve account debit, general reserve account debit, profit and loss account debit, to capital redemption reserve account. Capital redemption reserve account ये कितना है? पांच हजार, ये कितना है? पचास हजार, और ये आपका पच्चीस हजार, टोटल सेवेंटी फाइव। अब सर icai ने, icai ने क्या किया है? icai ने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में बीस हजार में से दस हजार माइनस करके दस हजार लिखा। भाई तुम टोटल देखो, टोटल कितना है? सेवेंटी फाइव थाउजेंड। क्या अपना टोटल मैच कर रहा है? यस, ये बीस हजार होना चाहिए। क्या अपना टोटल मैच कर रहा है? यस, मैच कर रहा है। icai ने जनरल रिजर्व सिक्सटी लिखा है, प्रॉफिट एंड लॉस को टेन लिखा है, because icai ने जो प्रीमियम ऑन रिडम्पशन है उसको प्रॉफिट एंड लॉस में से माइनस कर दिया, मैंने जनरल रिजर्व से माइनस किया। क्या दोनों सही है? बिल्कुल दोनों सही है। आप जो चूज करना चाहो अपने मर्जी से चूज कर लो, दोनों हंड्रेड परसेंट सही है। डन। फिर बाकी के लिए इक्विटी शेयर इश्यू करेंगे, Bank account debit to equity share capital account. कितने का? 25,000। तो चलो face value of preference share redeem 1 lakh है, 75,000 CRR, seven, uh, 25,000 fresh issue, 8% redeemable preference shares, 8% redeemable preference share account debit, premium on redemption of preference share debit, preference share holder account. कितना देना है? 1 लाख प्लस 10,000, टोटल 1,10,000। फिर हम पे कर देंगे preference share holder account debit to bank, कितना? 1,10,000। फिर जो प्रीमियम ऑन रिडम्पशन है, मैंने उसको जनरल रिजर्व में राइट ऑफ किया है, icai ने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में राइट ऑफ किया है, दोनों ही सही है। General reserve account debit to premium on redemption of preference share account, कितना है? 10,000। डन। आगे बढ़ते हैं, लेट्स मूव फर्दर। एक बार आप चेक कर लो, क्या सीआरआर उतना क्रिएट होना चाहिए था? यस। इक्विटी शेयर उतने आना चाहिए था? यस सर। आगे प्रीमियम जो हमें पे करना है, icai ने कहां राइट ऑफ किया है? प्रॉफिट एंड लॉस को डेबिट करते हुए मैंने जनरल रिजर्व को डेबिट किया है, बस और कुछ नहीं। ठीक है, चल ये पूरा कैलकुलेशन है, आप चाहो तो अपने आप से देख सकते हो। आगे बढ़ते हैं, Mark this also as important. Okay, इससे भी इंपॉर्टेंट मार्क करना। The balance sheet of XYZ Limited as on 31 December 2021 inter alia includes the following: 50,000 8% preference shares of 10 each, 70 paid up. तो सबसे पहले 30 रुपए कॉल करो और पूरा का पूरा पैसा मंगवाओ ताकि ये फुल्ली पेड अप हो सके। 1 lakh equity shares of 100 each fully paid up. Security premium है, कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व है, जनरल रिजर्व है, बैंक है। ओके, अब सर यहां पे ऑलरेडी सीआरआर दे दिया है, वो भी 20 लाख रुपए का, वो भी 20 लाख रुपए का। तो क्या ये सीआरआर हम सेक्शन 55 के कंप्लायंस में काउंट करेंगे या नहीं? सेक्शन 55 बोलता है न्यू सीआरआर आपको बनाना चाहिए, फ्रेश इक्विटी शेयर इशू करना चाहिए। अगर आपका कोई पुराना सीआरआर गिवन है उसे आपको इग्नोर करना चाहिए। क्यों? Because हो सकता है हो सकता है ये जो सीआरआर है कभी तो भी पास में आपके पास कोई और प्रेफरेंस शेयर होंगे, उनको आपने रिडीम किए होंगे, ये उससे बना हुआ है। ये सीआरआर सिर्फ और सिर्फ यूज होगा बोनस शेयर इशू करने के लिए। तो अब सेक्शन 55 के लिए इग्नोर फॉर सेक्शन 55 कंप्लायंस, इसे इग्नोर कर दियो। ठीक है राजा, डन। ठीक है, क्या सिक्योरिटी प्रीमियम से मैं सीआरआर बना सकता हूं? नहीं सर, ये तो डिस्ट्रीब्यूटेबल होता ही नहीं है। ठीक है, हटा दो। जनरल रिजर्व 50 लाख है, बैंक 15 लाख है, done. Under the terms of issue, preference shares are redeemed on 31st March 2020 at 5% premium. ठीक है। In order to finance the redemption, the company makes right issue of 50,000 equity shares of 100 each at 110 per share. ठीक है, मेरा इक्विटी शेयर का फेस वैल्यू क्या है? फेस वैल्यू क्या है इक्विटी शेयर का? 100 रुपए। आपने राइट इशू किया है, राइट इशू क्या भाव पे किया है? 110 रुपए पे। तो राइट इशू 110 रुपए पे किया है। अब सब ध्यान देंगे, 110 में से 20 बीइंग पेएबल ऑन एप्लीकेशन, ठीक है, सो इसमें से 20 रुपए एप्लीकेशन पे।
ठीक है, अलॉटमेंट पे पैंतीस रुपए and balance on first January, balance जनवरी में <clears throat> कितना, एक सौ दस में से पचपन हटा दो तो बाकी कितना बचा, पचपन बचा। ठीक है, अब हमें पता है issue price is equal to face value plus premium. तो अब यहां पे क्या लिखा हुआ है कि यार पैंतीस रुपए के अंदर प्रीमियम इंक्लूडेड है। ठीक है, ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, फिफ्टी फाइव, प्रीमियम कितना है, दस रुपए। <clears throat> ओके, अब यहां पे ध्यान देना, प्रेफरेंस शेयर हम रिडीम कब कर रहे हैं, इकतीस मार्च दो हजार बाईस, एंड जो बैलेंस पचपन रुपए है ये मंगवाए कब जा रहे हैं, फर्स्ट जनवरी दो हजार तेईस। तो हमें क्या चेक करना पड़ता है, face value of fresh equity shall be equal to face value of preference share redeemed. अब मुझे ये चेक करना है कि जब मैं रिडीम कर रहा था उस तारीख तक कितना फेस वैल्यू आया है, बिकॉज यहां पे तो इंस्टॉलमेंट में पैसा आया है। ठीक है, अब आप ऑब्जर्व करो, ये जो पचपन रुपए है ये एक जनवरी तेईस को आ रहे, तो क्या मैं ये बोल सकता हूं बाकी का जो फेस वैल्यू है फोर्टी फाइव रुपीज ये कब आ गया, ऑन और बिफोर इकतीस मार्च बाईस। ठीक है राजा, प्रीमियम नहीं चाहिए मेरे को, सेक्शन 55 का कंप्लाई करने के लिए मुझे सिर्फ फेस वैल्यू चाहिए ऑफ द फ्रेश इशू। ठीक है sir, the issue was fully subscribed and the allotment was made on first March 2022। ठीक है, the money due on allotment was received on thirty first March 2022। Done, मतलब अलॉटमेंट तक का पैसा इकतीस मार्च तक आ गया। ठीक है, डन।
The preference shares were redeemed after fulfilling necessary conditions as per section 55. चलो सबसे पहले तो आप ये तीस रुपए मंगवाओगे। तीस रुपए कैसे मंगवाओगे? सीधा बैंक अकाउंट डेबिट कर दोगे कि पहले ड्यू करोगे फिर रिसीव करोगे? बताओ, सीधा बैंक अकाउंट लोगे कि पहले ड्यू करोगे फिर रिसीव करोगे? बट ऑब्वियस, पहले ड्यू फिर रिसीव्ड, पहले ड्यू फिर रिसीव्ड। क्यों सर? अरे भाई समझो, यहां पे हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा राइट इशू का सीधा एंट्री होता है, फ्रेश इक्विटी शेयर इशू करो तो डायरेक्ट एंट्री। यहां पे क्या हो रहा है, जो पुराना आपका तीस रुपए बाकी है आप उसको मंगवा रहे हो, तो हमें तो शेयर कैपिटल चैप्टर को याद करना पड़ेगा, अब तो याद करना पड़ेगा। तो पहले ड्यू फिर रिसीव्ड, यही दिखाने के लिए मैं क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूं। इक्विटी शेयर, इक्विटी शेयर नहीं, preference share, preference share final call account debit to 8% preference share capital account, 1 lakh preference share, और कितना मंगवाया जा रहा है? 1 लाख है, नहीं सॉरी 50,000 है, और यही मेरा इशू प्राइस है और यही मेरा क्या है, फेस वैल्यू 15 लाख। ठीक है भाई, डन। फिर bank account debit to to preference share final call account, कितना? 15 लाख। अब मेरे preference share fully paid up हो चुके हैं।
अब किसकी बारी होगी? सेक्शन 55 के कंप्लायंस की। अब मेरे को एक बात बताओ, क्या कंपनी ने मुझे बता दिया है कि मैं कितने इक्विटी शेयर इशू कर रहा हूं? हां। अगर नहीं बताते थे तो पहले मैं रिजर्व से सीआरआर बनाता था, फिर इक्विटी शेयर की बात होती थी। बट यहां पे देखो, अगर मेरे पास रिजर्व्स का डिटेल अवेलेबल है तो पहले मैं सीआरआर क्रिएट करूंगा, फिर फ्रेश इक्विटी शेयर की बात करूंगा। अगर मेरे पास अगर मेरे पास कितने इक्विटी शेयर इशू करने हैं इसका डिटेल अवेलेबल है तो पहले मैं उसकी बात करूंगा, फिर सीआरआर की बात करूंगा। ये तो कॉमन सेंस है। डन। तो आप क्वेश्चन ने बोल दिया आप पचास हजार इक्विटी शेयर इशू कर रहे हो, वो भी अलग अलग फॉर्म में। डन। तो चलो एंट्री करें। एंट्री एक बार आप मारो एंट्री। सर अगर पैसा वन शॉट में आता था तो bank account debit to share capital कर देता था, बट यहां पे इंस्टॉलमेंट में पैसा है। पहला इंस्टॉलमेंट बीस रुपए का और दूसरा इंस्टॉलमेंट पैंतीस रुपए का। ठीक है, चलो bank account debit to equity share application account. पचास हजार इक्विटी शेयर, हर इक्विटी शेयर पे बीस रुपए का क्या है आपका इशू प्राइस एप्लीकेशन स्टेज का। अच्छा क्वेश्चन है ना, मेरे को एक इंफॉर्मेशन दी है, allotment was made on first March, तो जो मेरी अलॉटमेंट की एंट्री होंगी वही एंट्री का डेट यहां पे लिखता हूं मैं। Yes, equity share application account debit to equity share capital account, और ये पूरा का पूरा क्या है, फेस वैल्यू।
ठीक है, अलॉटमेंट 1 मार्च को आता है और जो अलॉटमेंट की ड्यू वाली एंट्री रहती है वो डेट और एप्लीकेशन की सेकेंड एंट्री की डेट सेम रहती है। Equity share allotment account debit to equity share capital account and allotment stage पे प्रीमियम भी है तो टू सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट। पचास हजार इक्विटी शेयर, हर इक्विटी शेयर पे पैंतीस रुपए, पचास हजार इक्विटी शेयर फेस वैल्यू पच्चीस रुपए है और प्रीमियम है दस रुपए। ठीक है, चलो ये हो गया आपका पांच लाख, पचास हजार इंटू पैंतीस, पांच लाख, दस लाख, पंद्रह लाख, सत्रह लाख पचास हजार, और ये हो जाएगा आपका बारह लाख पचास हजार। किसी ने पैसा डुबाया क्या? नहीं। तो अच्छा, अलॉटमेंट का पैसा कब मिला? इकतीस मार्च को। Bank account debit to equity share allotment account सत्रह लाख पचास हजार। ठीक है, डन। इसके बाद का जो कॉल है, फाइनल कॉल, वो अगले साल मंगवाया गया। ठीक है, अब हम सेक्शन 55 की फाइनली बात कर सकते हैं। सेक्शन 55 का compliance, face value of preference share redeemed.
पचास हजार preference share into hundred each, कितना हो गया ये? पचास लाख। कितना हो गया ये? पचास lakh. Less face value of fresh equity share issued, face value of fresh equity share issued. तो अब इक्विटी शेयर का फेस वैल्यू क्या है आपके सामने? फेस वैल्यू कहां जाता है? शेयर कैपिटल अकाउंट में। तो एक रही है दस लाख और दूसरा रहा ये साढ़े बारह लाख, तो टोटल कितना हो गया? दस लाख प्लस साढ़े बारह लाख, बाईस लाख पचास हजार। ठीक है, तो अब बैलेंस के लिए मैं क्या बना दूंगा? सीआरआर। सीआरआर कितने के लिए बनेगा? ट्वेंटी सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड के लिए। क्या बनाएंगे हम? सीआरआर क्रिएट होगा। डन, ओके। चलो अब सीआरआर किससे क्रिएट होगा? जनरल रिजर्व से। तो general reserve balance for CRR equal to general reserve में कितना बैलेंस है? पचास लाख रुपए का। कितना बैलेंस है? पचास लाख रुपए। और क्योंकि ये प्रीमियम पे रिडीम होंगे, पचास lakh less premium on redemption five percent less premium on redemption, that is equal to मेरा पचास लाख का बैलेंस है लेस पचास लाख का पांच परसेंट होता है ढाई lakh, that is total forty seven lakh fifty thousand. CRR कितने का बनाना है? सत्ताईस लाख पचास हजार। क्या मेरे पास एम्पल अमाउंट ऑफ रिजर्व्स है? हाँ, तो क्या सीआरआर भी इज्जतदारी से बन जाएगा? यस सर, बन जाएगा। तो चलो ये हो गया फ्रेश इक्विटी शेयर। अब सीआरआर क्रिएट करते हैं।
General reserve account debit to capital redemption reserve. कितने का सीआरआर बनाना है? सत्ताईस लाख पचास हजार। ओके, अब हम रिडीम करेंगे। प्रेफरेंस शेयर का रेट क्या है? Eight percent. Eight percent redeemable लिखा है क्या? सिर्फ एट परसेंट प्रेफरेंस शेयर लिखा है ना, तो मैं भी वही लिखूंगा जो क्वेश्चन में लिखा है वैसा ही। Eight percent preference share account debit, premium on redemption of preference share debit to preference share holder account. ठीक है, पचास लाख रुपए का फेस वैल्यू है, पांच परसेंट प्रीमियम मतलब ढाई लाख रुपए का प्रीमियम। टोटल कितना पे करना है? Fifty two lakh fifty thousand. अच्छा, रिडीम कब कर रहे हैं हम? इकतीस मार्च को ही कर रहे हैं। इकतीस मार्च बाईस है डेट ऑफ रिडम्पशन, इकतीस मार्च बाईस। Preference share holder account debit to bank कितना? Fifty two lakh fifty thousand, fifty two lakh fifty thousand. ठीक है भाई, और फिर आपका जनरल रिजर्व को मैं डेबिट कर दूंगा, जनरल रिजर्व अकाउंट को डेबिट कर दूंगा to premium on redemption of preference share account. कितना प्रीमियम है? ढाई लाख।
चलिए भाई ये देख लो आपके सामने एंट्रीज है। 15 लाख पहले मंगवाया, फिर 10 लाख, फिर 17.5 लाख, फिर आपका सीआरआर बनाया, फिर प्रीमियम पे किया, बैंक का एंट्री, और फिर प्रीमियम को जनरल रिजर्व में ट्रांसफर कर दिया। पूरा कंक्लूसिव। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाप रे, उसी क्वेश्चन का रिपीट वर्जन, उसी क्वेश्चन का रिपीट वर्जन मैं चाहता हूं कि आप एक बार सॉल्व करें, एक बार सोचो। चलो, with the help of details in illustration 9, मतलब सेम क्वेश्चन है, and further assuming that preference share holder holding 2000 shares failed to make the payment for the final call under section 55. Section 55 क्या बोलता है? फुल्ली पेड वालों को ही रिडीम कर सकते, तो इन्होंने पैसा दिया ही नहीं। You are asked to pass necessary journal entry and show relevant extracts of the balance sheet, assuming that shares in default, मतलब जो 2000 शेयर्स है, ये हैंग हो गया, जो 2000 शेयर का पैसा नहीं मिला, are forfeited after giving proper notice. ठीक है, अब देखो मैंने पैसा मंगवाया 15 लाख, बट रियलिटी में क्या मुझे पूरे 15 लाख मिले क्या? नहीं सर। ठीक है, इधर आओ, call in arrears account debit, call in arrears account debit to preference share final call account. Okay sir, final call पे कितने लेने थे? 15 लाख। अब 2000 प्रेफरेंस शेयर पे मुझे फाइनल कॉल के 30 रुपए नहीं मिले, दैट इज 60,000 रुपए नहीं मिले, तो एक्चुअल में कितना पैसा आया? 14,40,000। एक्चुअल में कितना पैसा आया? 14,40,000। फिर मैंने क्या किया? मैंने इन शेयर्स को फॉरफीट कर दिया। मैंने क्या किया? इन शेयर्स को फॉरफीट कर दिया। ठीक है सर, तो फॉरफीचर की एंट्री क्या होती है? शेयर कैपिटल जो भी होता है उसको डेबिट, तो 8% preference share capital account debit, 8% preference share capital account debit. क्या इस क्वेश्चन में प्रीमियम था? सर हमें कुछ नहीं पता, बट इतना पता है कि फाइनल कॉल पे प्रीमियम नहीं था और इसने फाइनल कॉल का पैसा डुबाया। तो क्या सिक्योरिटी प्रीमियम डेबिट होगा? नहीं। To call in arrears account and to share forfeiture account, to share forfeiture account. ठीक है, कितने शेयर फॉरफीट कर रहे हैं? 2000 शेयर। कब फॉरफीट कर रहे हैं? फाइनल कॉल के बाद। तो फाइनल कॉल तक कितना फेस वैल्यू कॉल्ड अप है? 100 रुपए। तो टोटल हो गया 1 2 3 4 5, 2 लाख रुपए। कॉल्स इन अरियर्स कितना है? 60,000। इसने अभी तक सिर्फ और सिर्फ फाइनल कॉल का पैसा डुबाया। फाइनल कॉल का कॉल्स इन अरियर्स 60,000 थे, तो शेयर फॉरफीचर अकाउंट में क्या जाएगा? Balance figure. अब सुनो, जो प्रेफरेंस शेयर आप रिडीम करने वाले हो उनको आप री इशू नहीं करोगे। क्या ये प्रेफरेंस शेयर्स री इशू होंगे क्या? नहीं, भूल के भी री इशू मत करना, भूल के भी री इशू की एंट्री मत मारना फ्लो फ्लो में। ठीक है राजा, चलो उसके बाद क्या सर? उसके बाद हम 50,000 इक्विटी शेयर राइट इशू के फॉर्म में इशू कर रहे हैं। ठीक है, क्योंकि मेरे को लिखना जान पे आ रहा था वापस, इसलिए मैंने कॉपी पेस्ट कर दिया। ठीक है, ये आपका, आपने पैसा मंगवाया, जो पैसा नहीं मिला उसको अरियर्स के नाम से डेबिट कर दिया, फिर आपने शेयर्स को क्या कर दिया? फॉरफीट कर दिया। डन। फिर क्या, आपने 50,000 राइट इशू कर दिए शेयर्स का, उसका पैसा आया, दो इंस्टॉलमेंट। अब the most important thing is, यहां पे आपका सीआरआर कितना बनेगा उसका कैलकुलेशन कर ले। ठीक है, कितने प्रेफरेंस शेयर्स आपको रिडीम करने हैं? सर हमें रिडीम करने हैं 48,000 प्रेफरेंस शेयर्स। कैसे? पहले थे 50,000, आपने 2,000 फॉरफीट कर दिए, तो कितने बचे? 48,000। 48,000 इंटू 100, 48 लैक्स। कितना हो गया? 48 लैक्स। तो ये कितना हो जाएगा?
ये हो जाएगा आपका 25,50,000। तो सीआरआर कितने का बनाना है? 25,50,000 का। क्या प्रीमियम और रिडम्पशन भी चेंज होगा? बट ऑब्वियस, पहले आप 50 लाख का फेस वैल्यू रिडीम कर रहे थे, अब बचे कितने हैं? 48 लाख। तो 48 लाख के प्रेफरेंस शेयर वैल्यू आप रिडीम कर रहे हो, 5% प्रीमियम, तो 48 लाख का 5% कितना होता है? 2,40,000। तो प्रीमियम ऑन रिडम्पशन यहां पे भी चेंज होगा, 48 लाख का 5% 2,40,000, that is reserve 47 lakh 60 का अवेलेबल है, बट सीआरआर कितना बनाना है? 2550 का। डन है भाई, ओके। तो ये हो गया आपका 50 लाख 40,000। बेटा जो 2000 आपने फॉरफीट कर दिए, फॉरफीट कर दिए तो उनको रिडीम करने की बात आएंगी क्या? नहीं। 50,000 में 2000 हटा दो, 48 लाख, उस पर 5% प्रीमियम, टोटल कितना पे करना है? 50,40,000। यहां पे भी हो जाएगा 50,40,000। और जो प्रीमियम है 2,40,000 का ऑन रिडम्पशन, वो कहां चला जाएगा? जनरल रिजर्व में। सिंपल। हमने फॉरफीचर भी सीख लिया, नॉर्मल फॉरफीचर ही होता है बेटा, जैसे हमने शेयर कैपिटल में फॉरफीचर सीखा था, सेम फॉरफीचर। यहां पे आपका जनरल रिजर्व कितना हो गया? 25,50,000। अपना भी कितना आया? 25,50,000। फिर 50 40 50 40 240। ओके, अब सर एक इंपॉर्टेंट चीज, हाँ, क्योंकि यहां पे री इशू नहीं हो रहा है, री इशू नहीं हो रहा है, बट शेयर फॉरफीचर का जो बैलेंस है वो आपको कहां ट्रांसफर करना पड़ेगा? कैपिटल रिजर्व में। Because री इशू तो आप कर ही नहीं रहे, री इशू तो आप कर ही नहीं रहे, तो जो शेयर फॉरफीचर का बैलेंस है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये चीज आप भूल सकते हो।
Share forfeiture account debit to capital reserve. क्योंकि शेयर फॉरफीचर आखिर क्या होता है? शेयर फॉरफीचर एक तरह का फायदा होता है जब आप कोई शेयर को फॉरफीट करते हो और अगर आप उनको री इशू नहीं करने वाले हो, 100% कंफर्म है, तो उसे आप कहां ट्रांसफर कर दोगे? कैपिटल रिजर्व में। कितना? 1,40,000। ये चीज नहीं भूलना राजा, छोटी सी चीज है बट चेकर ना इस पे आपके मार्क्स खा जाएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, डन। चल, okay, you have the next question. ये क्वेश्चन आपका इलस्ट्रेशन है क्या? इसके अंदर बोनस है क्या? हाँ, इसके अंदर बोनस है। अब जो हम एक क्वेश्चन छोड़ के आए थे पहले हम उसकी बात करेंगे, फिर हम इस पे आएंगे, ठीक है राजा, क्योंकि ये आपका बेसिकली लास्ट क्वेश्चन हो जाएगा। अब सेक्शन 55 नंबर ऑफ शेयर्स निकालने में हमें मदद करता है, कितने अमाउंट का इक्विटी शेयर इशू करना चाहिए इसमें मदद करता है। तो अब the board of directors of the company decided to issue minimum number of equity shares at rupees 9 to redeem 5 lakh rupees preference shares. तो प्रेफरेंस शेयर का वैल्यू क्या है? 5 लाख रुपए। The maximum amount of divisible profits available for redemption, divisible profit उर्फ डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट कितना है? 3 लाख। Okay, calculate the number of shares to be issued by the company to ensure section 55 is not violated. तो अब राजा यहां पे सब ध्यान देंगे। कंपनी ने यहां पे क्या बोला कि मैं इक्विटी शेयर इशू करने को तैयार हूं, लेकिन जितना कम से कम इशू करूं उतना अच्छा, और मेरे पास रिजर्व भी पड़ा हुआ है, डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट पड़ा हुआ है। तो क्या मैं ये बोल सकता हूं, सेक्शन 55 कंप्लाई करने के लिए मैं डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट भी यूज कर लेता हूं और मैं इक्विटी शेयर का फ्रेश इशू को भी यूज कर लेता हूं, मतलब दोनों का कॉम्बिनेशन में यूज कर लेता हूं। दोनों का मैं क्या यूज कर लेता हूं? कॉम्बिनेशन में यूज कर लेता हूं। ठीक है, चलिए ठीक है sir. Total amount for which equity share shall be issued equal to 5 lakh preference share का वैल्यू है माइनस 3 लाख। 3 लाख क्यों? अरे 3 लाख का मैं सीआरआर बना लूंगा ना, 3 लाख का मैं क्या कर लूंगा? सीआरआर बना लूंगा। तो सेक्शन 55 कंप्लाई करने के लिए टोटल 5 लाख रुपए का अरेंजमेंट होना चाहिए। टोटल कितना होना चाहिए? 5 लाख। अब 5 लाख में से 3 लाख सीआरआर के थ्रू आ रहा है। अच्छा, सीआरआर कैसे बनता है? डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट के थ्रू। तो मैंने 3 लाख का डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट कम कर दिया, तो बचा कितना? 2 lakh. Therefore number of equity share equal to 2 lakh divided by 9। And याद रखना, Preference Share के redemption चैप्टर में हमेशा अपर राउंडिंग ऑफ जब भी आप नंबर ऑफ इक्विटी शेयर निकालोगे। ठीक है, तो calculator 2 lakh divide by 9, that is 22,222.22, that is 22,223 shares. Okay, but अब क्वेश्चन एक लाइन लिखी हुई है, also determine the number of number of shares if company decide to issue shares in multiple of 50 only. 50 का मल्टीपल है, या तो 50 या तो 100 या तो 150, ऐसा मल्टीपल ऑफ 50। तो अब मुझे बात बताओ, हमेशा अपर जाएंगे, हमेशा हम ऊपर के तरफ जाएंगे। मल्टीपल ऑफ 50 हमेशा ऊपर अपर के तरफ जाओगे। तो आपके पास दो ऑप्शन है, 22,200 वो भी 50 का मल्टीपल है। What do you mean by 50 का मल्टीपल? वो चीज जो 50 से डिवाइड हो जाए। तो 22,200 या 22,250, इस चैप्टर में हमेशा आप अपर के तरफ जाओगे तो नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स जो आप इशू करोगे वो होंगे 22,250, क्योंकि सेक्शन 55 का अगर एक रुपए से भी कंप्लायंस छूट गया तो आपको दिक्कत हो जाएगी जीवन में। डन। तो इस क्वेश्चन में क्या किया है हमने, सीआरआर क्रिएट किया है 3 लाख रुपए का। हमने क्या किया है, 3 लाख रुपए का सीआरआर क्रिएट किया है। तो 5 लाख में से 3 लाख सीआरआर के थ्रू सेटिस्फाई हो गया, बचा कितना, 2 लाख। तो 2 लाख डिवाइड बाय 9, और क्योंकि मल्टीपल ऑफ 50 था तो अपर राउंडिंग ऑफ। ठीक है, रिपीट कर दे। द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, अब जब board of directors of the company decided to issue minimum number of equity share of 9 to redeem 5 lakh preference shares, तो ये क्या हो गया, face value of preference share to be redeemed. अब मेरे पास किसका फिगर गिवन है, मेरे पास सीआरआर का डेटा अवेलेबल है, तो मैं सीआरआर किससे बनता है, डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट से, तो 3 लाख रुपए सीआरआर क्रिएट कर दूंगा, तो 5 लाख में से 3 लाख रुपए चला गया, तो 2 लाख के आपको क्या बनाने पड़ेंगे, इक्विटी शेयर। होप सो अब आपको ये क्वेश्चन समझ गया होगा। डन, ओके। हम्म, ये वाला क्वेश्चन है, mark this question as important, mark this question as important. तो ये क्वेश्चन है जिसमें शेयर कैपिटल है 2,90,000 का, रिजर्व्स एंड सरप्लस कितना है 48,000, और मुझे चेक करना पड़ेगा इसके अंदर फ्री कौन से है, मुझे चेक करना पड़ेगा इसके अंदर फ्री कौन से है, बिकॉज मैं इनको यूज करके क्या बना सकता हूं, CRR. Trade payable 56,500, property plant and equipment, investment 18,500, cash and cash equivalent मतलब बैंक बैलेंस है 31,000। The share capital of the company consist of 50 each equity shares of 2,25,000। तो 2,90,000 में 2,25,000 इक्विटी शेयर का है, और इक्विटी शेयर का फेस वैल्यू क्या है, Okay, and 100 each of preference shares. तो फेस वैल्यू क्या है? 65,000 के क्या है? प्रेफरेंस शेयर। तो भाई साहब 2,90,000 शेयर कैपिटल क्या होता है? इसके अंदर फेस वैल्यू होता है। तो इक्विटी शेयर का फेस वैल्यू क्या है? 2,25,000 और प्रेफरेंस शेयर का फेस वैल्यू क्या है? 65,000। आगे बढ़ते हैं। Reserves and surplus comprises of profit and loss account only. तो ये जो रिजर्व्स एंड सरप्लस है इसके अंदर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट ही है, और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट होने का मतलब ये पूरा का पूरा डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट है। ये पूरा का पूरा क्या है? डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट। ठीक है। In order to facilitate the redemption of preference shares at a premium of 10%, the company decided. अब देखो यहां पे क्वेश्चन का फोकस किस पे आप पढ़ो। कंपनी बोल रही है कि रिडम्पशन को फैसिलिटेट करने के लिए, मतलब कंप्लीट करने के लिए कंपनी ने डिसाइड किया कि वो इन्वेस्टमेंट बेचेगी 15,000 में। इन्वेस्टमेंट का बैलेंस शीट में वैल्यू कितना है? इन्वेस्टमेंट का बैलेंस शीट में वैल्यू है 18,500। बैलेंस शीट में वैल्यू कितना है? 18,500। 18,500 की चीज कितने में बेचा? 15,000 में। तो ये क्या हो गया आपका? लॉस हुई। लॉस कितने का हुई? 3,500 का। तो 3,500 का लॉस है इन्वेस्टमेंट बेचने पे। To finance part of the redemption from company का fund subject to leaving bank balance of 12,000। तो अभी बैंक बैलेंस कितना है? 31,000। 31,000 में से 12,000 रहना चाहिए, तो बाकी का 19,000 हम यूज कर सकते हैं। बाकी का 19,000 हम यूज कर सकते हैं, बिकॉज क्वेश्चन ने बोला कि आप कंपनी के फंड्स यूज कर सकते हो। दैट इज 31,000 का कैश एंड बैंक बैलेंस का फंड है, आप उसको यूज कर सकते हो, सब्जेक्ट टू 12,000 आपके पड़े रहने चाहिए। किसके अंदर? बैंक अकाउंट के अंदर। तो 31 में से 12 पड़े रहने चाहिए, तो कितने यूज करेंगे? 19,000 हम यूज कर लेंगे। डन, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। To issue minimum equity shares of 50 each to raise the balance of fund required.
तो यहां पे आप ऑब्जर्व करो, यहां पे क्वेश्चन का फोकस है कि रिडम्पशन करने के लिए जितना पैसा लगेगा वो पैसे की रिक्वायरमेंट फुलफिल करना। क्या यहां पे सेक्शन 55 की रिक्वायरमेंट फुलफिल करने की बात हो रही है क्या? नहीं। एक बार पढ़ते हैं, एक बार इससे पहले वाला क्वेश्चन पढ़ते हैं। ये देखो, to issue sufficient number of shares to fund the balance, ऐसा कुछ कहा क्या? नहीं। एक और क्वेश्चन पढ़ते हैं, to issue sufficient number of equity shares of 10 each at a premium of 2 per share fully paid up. और इस क्वेश्चन की लैंग्वेज देखो, ये क्वेश्चन क्लियर कट बोल रहा है to issue minimum equity share to raise the balance fund required. तो जो बैलेंस फंड रिक्वायर्ड है रिडम्पशन के लिए वो कहां से? इक्विटी शेयर इशू करके। और आपको एक हिंट दे दूं, जब भी इन्वेस्टमेंट बिकता है, जब भी वो बोलता है बैंक बैलेंस में इतना पड़ा होना चाहिए, मतलब उसका फोकस है बैंक बैलेंस पे। उसका फोकस किस पे है? बैंक बैलेंस पे। और, और मैं इसको 50 रुपए से हटा के कितना कर रहा हूं? 52 कर रहा हूं। क्यों सर? 2 मिनट में समझाऊंगा। एवरीवन यहां तक सॉर्टेड है? चलो, सबसे पहले face value of preference share to be redeemed 65,000, कितना है? 65,000। प्रीमियम ऑन redemption, प्रीमियम कितना है? 10% if I am not wrong, yes 10%, 6,500। तो टोटल कितना हो गया? 71,500। ये क्या है मेरी फंड रिक्वायरमेंट, ये क्या है? टोटल फंड रिक्वायर्ड। पढ़ो, in order to complete the redemption of preference shares at a premium, company ने डिसाइड किया इन्वेस्टमेंट बेचेगी, फंड यूज करेगी, इक्विटी शेयर इश्यू करेंगी to raise the balance fund required. तो total fund required for redemption, total fund required for redemption 71,500।
Less sale of investment, less sale of investment. Investment कितने में बिकेगा? 15,000 में। Less usage of company fund, 31,000 में से 12,000 रुपए रखने हैं, दैट इज आप 19,000 यूज कर सकते हो। Fund needed by issue of equity share. तो 71,500 में से कैलकुलेटर लेते हैं, 71,500 में से 15,000 हटा दो, इन्वेस्टमेंट बेच के आया 19,000, तो 37,500। The most important thing is, जब भी क्वेश्चन ये बोलेगा ना कि रिडम्पशन के लिए जो फंड रिक्वायरमेंट है उसकी पूर्ति करनी है, तो यहां पे जब मैं नंबर ऑफ इक्विटी शेयर निकालूंगा तो टोटल फंड कितना चाहिए? 37,500 डिवाइडेड बाय, मैं सेक्शन 55 का कंप्लायंस कर रहा हूं क्या अभी? नहीं, अभी मैं ये देख रहा हूं कि ये 37,500 कितने शेयर इशू करके जुगाड़ हो जाएगा। तो मेरे एक शेयर का इशू प्राइस क्या है? 52। मेरा फेस वैल्यू क्या है? 50, लेकिन मैंने इशू किस भाव पे किया है? 52। मैंने जानबूझ के क्वेश्चन में अमेंड किया है। आई रिपीट, ये क्वेश्चन का फोकस किस पे है कि भाई साहब रिडम्पशन करने के लिए जो फंड लग रहा है वो फंड कैसे जुगाड़ हो रहा है, इन्वेस्टमेंट बेच के, कंपनी का जो बैंक बैलेंस है वो, और जो डिफरेंस है वो इक्विटी शेयर इशू करके ला लूंगा। तो कितना पैसा इक्विटी शेयर इशू करके चाहिए? 37,500। और मेरा इशू प्राइस क्या है? 52। क्या मैं सेक्शन 55 का कंप्लायंस कर रहा हूं क्या? नहीं, मैं फंड रिक्वायरमेंट देख रहा हूं। तो divide by 52, 721.15 shares, that is upper rounding of 722 shares. मैं 722 शेयर्स इशू कर दूंगा। अलाइंड है। अब हम बात करेंगे सेक्शन 55 कंप्लायंस की।
यहां से निकल गया कि मैं कितने शेयर इशू कर रहा हूं। क्वेश्चन ने खुद ने बोला है कि फंड रिक्वायरमेंट के लिए शेयर्स निकाल लो, तो मैंने फंड रिक्वायरमेंट के हिसाब से शेयर्स निकाल लिया। Face value of preference shares to be redeemed equal to rupees 65,000. Face value of preference shares to be redeemed 65,000 less face value of fresh equity share issued 722 shares into 50 रुपए। अभी मैं किसके अंदर हूं? सेक्शन 55 के अंदर। 722 इंटू 50, तो ये कितना हो गया? 36,100। तो डिफरेंस कितना है? 28,900। 28,900 का मुझे क्या करना पड़ेगा? सीआरआर क्रिएट करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? सीआरआर क्रिएट करना पड़ेगा। अब सीआरआर किससे क्रिएट होगा? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। तो मुझे चेक करना है balance of distributable profit, balance of distributable profit. Okay, सबसे पहले आपके पास डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट में क्या है? Profit and loss account. Profit and loss account में कितना बैलेंस है? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में है 48,000 रुपीस का बैलेंस लेस। अब मुझे सारे एडजस्टमेंट करने हैं और फिर चेक करना है loss on sale of investment. Investment पे जो लॉस होगा वो कहां जाएगा? But obvious profit and loss account के डेबिट साइड जाएगा। कितने का लॉस है? 3,500 का। फिर प्रीमियम ऑन redemption, Premium on redemption कितना है? साढ़े छह हजार। तो सारे एडजस्टमेंट करने के बाद कितना बचा? 48,000 minus 3,500 minus 6,500, 38,000 rupees का बचा है। मुझे चाहिए कितना? 28,900। क्या सक्सेसफुली redemption हो जाएगा? हाँ सर हो जाएगा। एक बार मैं पूरा रिपीट कर रहा हूं, यहां पे पढ़ो। In order to complete the redemption of preference shares at a premium of 10%, company decide किया कि इन्वेस्टमेंट बेचेगा, finance the part of redemption by company's fund and to issue minimum equity shares of 52 each to raise the balance fund required for redemption. तो redemption करने के लिए टोटल कितना नीडेड है? 65 प्लस 6500, 71,500। 71,500 में से 15,000 इन्वेस्टमेंट बेच के और 19,000 वो, 15,000 और 19,000, तो जो बाकी का अमाउंट है वो बैलेंस हो गया। और वो बैलेंस कैसे आ रहा है? By issue of equity shares at 52 each. तो मैंने निकाल लिया नंबर ऑफ शेयर्स, डन। अब मैं नंबर ऑफ शेयर्स निकाला, अब मैं देख रहा हूं सेक्शन 55 का compliance. Face value of preference share redeemed, face value of fresh equity share issued 36,100। तो टोटल कितना लग रहा है सीआरआर के लिए? 28,900। डन राजा। यहां पे स्लाइट डिफरेंस होगा, icai ने 50 पकड़ा है, मैंने 52 पकड़ा है, ठीक है। चल, सबसे पहली बात इक्विटी शेयर इशू कर देते हैं। वन शॉट में पैसा आ रहा है तो bank account debit to equity share capital account. अच्छा, ये मैंने ऑब्जर्व किया है राजा, जब भी वो सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट की बात करता है, जब भी वो बोलता है balance fund required minimum issue, ऐसे टाइम पे उसका फोकस बैंक बैलेंस जमा करने पे रहता है। तो ऐसे सिनारियो में हम इशू प्राइस से डिवाइड करते हैं। किससे डिवाइड करते हैं? इशू प्राइस से ही। बाकी हमेशा हम फेस वैल्यू से डिवाइड करते हैं। लेकिन जब बात बैंक बैलेंस की है कि बैंक बैलेंस कितना नीडेड है ये redemption के लिए, तब हम इशू प्राइस से डिवाइड करते हैं। डन। तो कितने इक्विटी शेयर इशू हो रहे हैं? 722, और एक इक्विटी शेयर कितने का? 52 का, फेस वैल्यू 50, और बाकी का कहां चले जाएगा? To security premium.
चलो टोटल करते हैं। 722 into 52, 37,544, 722 into 50, 36,100, 722 into 2, 1444। ठीक है, फिर सीआरआर का कंप्लायंस करेंगे। Profit and loss account debit to capital reserve. कितने का सीआरआर बनाना है? 28,900 का। जब आप 28,900 का सीआरआर बनाओगे तो मेरा face value of preference share redeem will be equal to face value of fresh issue plus CRR. Done. अब हम रिडीम कर लेंगे। कितना परसेंटेज है? परसेंटेज गिवन है क्या? कुछ नहीं। चलो, preference share capital account debit 65,000, premium भी पे करना है, premium on redemption of preference share account debit 10%, मतलब 6,500 to preference share holder account 71,500। फिर हम पे कर देंगे preference share holder account debit to bank account 71,500। ठीक है भाई, और आखिर में प्रीमियम को हम कहां डाल देंगे? ओए सो सॉरी, तो सॉरी, ये काटना पड़ेगा मुझे। क्यों सर? अरे आपने इन्वेस्टमेंट बेचा ना, उसको लॉस में भी बेचा, Bank account debit, loss on sale of investment account debit to investment account. कितने की इन्वेस्टमेंट थी? 18,500। कितने में बेचा? 15,000 में बेचा, मतलब 3,500 का क्या किया? नुकसान किया। ठीक है, अब यहां पे आ जाएगा preference share capital account debit 65,000, premium on redemption of preference shares कितना है? 6,500 to preference share holder account 71,500। फिर हम पे कर देंगे preference share holder account debit to bank 71,500। ठीक है सर, डन। और आखिर में क्योंकि यहां पे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट ही है तो profit and loss account debit हो जाएगा to premium on redemption of preference share account. कितना प्रीमियम है? 6,500। और जो loss on sale of asset है उसको हम अलग से दिखाएंगे, profit and loss account debit. Year end पे सारे के सारे नॉमिनल अकाउंट्स क्लोज होंगे। अच्छा आप सुनो, एक चीज पे ध्यान दो राजा, एक चीज पे यहां पे ध्यान दोगे, प्रीमियम ऑन रिडम्पशन आप जनरल रिजर्व में भी डेबिट कर सकते हो, प्रॉफिट एंड लॉस में भी डेबिट कर सकते हो, और अगर सेक्शन 133 अप्लाई नहीं हो रहा तो सिक्योरिटी प्रीमियम में भी डेबिट कर सकते हैं। सॉर्टेड, डन। बट जो loss on sale of asset है वो हमेशा कहां जाएगा? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ही। ये चीज का छोटी सी चीज है बट ध्यान देना। प्रीमियम ऑन रिडम्पशन के लिए security premium debit, general reserve debit, profit and loss account, depending upon circumstances, जैसे जैसा सिनारियो रहेगा उसके according. But loss on sale of asset उसको हम कहीं से नहीं, सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से ही टेक केयर करेंगे। डन। icai और मेरे बीच में थोड़ा सा डिफरेंस आएगा। डन। अब देखो, अभी तक हर क्वेश्चन में एक सिंगल एंट्री करते थे, bank account debit to share capital, यहां पे अलग अलग कर दिया। इंसान जाए तो जाए का। मेरे 722 शेयर आए थे, icai के 750 आए हैं, ये डिफरेंस है। और फिर सीआरआर में एक डिफरेंस आएगा, सीआरआर में एक डिफरेंस आएगा। मेरा 28,100 आया था, if I am not wrong. मेरा सीआरआर कितने का बना था? 28,900 का बना था, ठीक है, 28,900 का बना था, क्योंकि मेरा 52 से डिवाइड किया था मैंने। ओके, ये फर्क आएगा बस, और कुछ नहीं। चलो ये कैलकुलेशन है, देख लो, 37,500 फंड रिक्वायर्ड। जब भी फंड रिक्वायर्ड की बात करेंगे तो हमारा कंसंट्रेशन बैंक बैलेंस पर है, और फंड रिक्वायरमेंट की बात होगी फ्रॉम फ्रेश इशू। इस रिडम्पशन को फ्रेश इशू के थ्रू करना है, फंड रिक्वायर्ड है, तो हम किससे डिवाइड करते हैं? इशू प्राइस से। इस क्वेश्चन में इशू प्राइस 50 था, मैंने उसको अमेंड करके 52 किया। डन। अब आपका last question for the chapter, ऐसा सेम टाइप का क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, ऐसा सेम टाइप का क्वेश्चन आपको मिल जाएगा आपके बुक में, वो एक बार आप सॉल्व करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। डन। चलो पूरा क्वेश्चन आपके सामने ढंग से एक बार पढ़ेंगे, मैं हट रहा हूं। पढ़ लिया? मतलब पॉज कर लिया करो ना बेटा। Okay, the books of B Limited showed the following balance as on 31st December 2023. 30,000 equity shares of 10 each fully paid up. Okay, 18,000 12% redeemable preference shares of 10 each fully paid up. Okay, तो अब मैं धीरे धीरे करके इंफॉर्मेशन नोट करना शुरू कर देता हूं। Face value of preference share to be redeemed, अठारह हजार preference shares of 10 each. आगे बढ़ते हैं, 4,000 10% redeemable preference shares of 10 each, 8 paid up, मतलब इस पे 2 रुपए मंगवाना बाकी है। सबसे पहले हम 2 रुपए मंगवाएंगे, तो इसको हम क्या करेंगे, फुल्ली पेड अप करेंगे। चलो पहले तो भाई साहब फुल्ली पेड अप कर लो, बाकी सब बातें बाद में करेंगे। Preference share final call account debit to, rate क्या है उसका, 10%, 10% रिडीमेबल Preference Share. ओ बाबा रे, 4000 और 2 रुपए पर Preference Share, वही मेरा फेस वैल्यू, वही मेरा इशू प्राइस, तो ये हो गया आपका 8000। अब मैं देखूंगा क्या कुछ कॉल्स इन अरियर्स वगैरह है क्या, पढ़ लेते हैं। Blah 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 blah. Sir calls in arrears वगैरह तो नहीं है। ओके, कॉल्स इन अरियर्स वगैरह तो नहीं है, मतलब है पूरा का पूरा पैसा मुझे मिल गया। Bank account debit to preference share final call account, 8000 पूरा का पूरा मिल गया।
ठीक है भाई, done. Okay, undistributed reserves and surplus stood, profit and loss account अस्सी हजार, जनरल रिजर्व एक लाख बीस हजार। क्या सिक्योरिटी प्रीमियम डिस्ट्रीब्यूटेबल है क्या? नहीं। तो क्या इसको मैं सीआरआर बनाने के लिए यूज करूंगा क्या? नहीं। क्या कैपिटल रिजर्व डिस्ट्रीब्यूटेबल है क्या? नहीं। तो मेरे पास प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट अस्सी हजार है और जनरल रिजर्व है। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट कितना है? अस्सी हजार और जनरल रिजर्व कितना है? एक लाख बीस हजार। ठीक है। फॉर रिडम्पशन क्वेश्चन ने मुझे खुद से बोल दिया कि मैं कितने इक्विटी शेयर इशू कर रहा हूं। 3000 equity shares of 10 each are issued at 10% premium. At the same time, preference shares are redeemed on 1st January 2024 at a premium of 2 per share. ठीक है। There were about of a shareholders of 100 shares of 10 each fully paid up are not known. इस लाइन का मतलब क्या है तब तक आप सोचो। मैं यहां पे इक्विटी शेयर इशू किया हूं तो उसके एंट्री ले लेता हूं। Bank account debit to equity share capital account and to security premium account. Question ने बोला रिडम्पशन करने के लिए तीन हजार इक्विटी शेयर इशू किया है, क्या भाव पे? बारह रुपए। फेस वैल्यू क्या है? दस रुपए। और प्रीमियम ऑन रिडम्पशन क्या है? दो रुपए। थर्टी सिक्स थाउजेंड, तीस हजार, छह हजार। ठीक है, डन। अब क्योंकि मेरे शेयर फुल्ली पेड अप हो गए ये भी, तो ये हो गया एक लाख अस्सी हजार, ये हो गया चालीस हजार, टोटल मिला के दो लाख बीस हजार।
ठीक है, अब मैं चाहता हूं आप मुझे बताएं इस लाइन का हम क्या करेंगे। सर सिंपल है, एक तो एक चीज मेरे को बताना है कि वहां टेन परसेंट था, मैंने यहां पे क्या कर दिया, मैंने बारह रुपए ले लिया, जबकि वो होना चाहिए ग्यारह रुपए। तुम समझे, प्रीमियम टेन परसेंट था, मैंने नीचे का दो रुपए ले लिया दिमाग में और मैंने गलती कर दिया। ठीक है, ओके, तो ये है मेरा ग्यारह रुपए और प्रीमियम कितना है एक रुपए। सो सॉरी, तैतीस हजार और यहां पे हो गया तीन हजार। अब मेरा सवाल का जवाब सर देखिए, the whereabout of the holders of hundred share of ten each fully paid up are not known. Question बोल रहा है कि ये जो सौ शेयर होल्डर वो not known है, पता ही नहीं है कौन है। तो भाई साहब क्या मैं इनको पे कर पाऊंगा क्या? अरे पेमेंट करने के लिए बैंक अकाउंट होना चाहिए जिस अकाउंट में पेमेंट करना है। ये सौ लोग पता ही नहीं कि कहां चले गए, कहां गुम हो गए, तो क्या मैं इनको पे कर पाऊंगा? नहीं, तो इतना पेमेंट नहीं होगा। अब आगे बढ़ते हैं। अब bonus issue of equity shares were made at par, two share being issued for every five held on the date that on that date out of capital redemption reserve. However, equity shares issued for redemption are not eligible for bonus. ठीक है, show the necessary journal entry. अब सुनो, icai ने क्या अज्यूम किया है? icai ने यह अज्यूम किया है कि भाई साहब ये जो अठारह हजार है, क्योंकि ये फुल्ली पेड अप है, हम सिर्फ इसी को रिडीम करेंगे, हम सिर्फ इसी को रिडीम करेंगे। अगर मैं वो थॉट प्रोसेस लगाऊं अपनी जिंदगी में तो ये क्वेश्चन एक बार पढ़ो। यहां पे भी आपका पूरा अमाउंट कॉल था क्या? हम्म, ये क्वेश्चन था क्या वाला? हाँ सर, यहां पे तीस रुपए फुल्ली पेड करेंगे ऐसे बोला था क्या? नहीं, बट हमने किया फुल्ली पेड और उसके बाद रिडीम किया। वैसे ही वैसे ही मैं बोल रहा हूं कि यार जिन शेयर पे पैसा पेंडिंग था, जिन शेयर पे पैसा पेंडिंग था, कितना? चार हजार शेयर पे दो रुपए पेंडिंग था, ओके, उसको फुल्ली पेड कर दो और उसके बाद हम उनको रिडीम कर लेंगे। बट icai ने सिर्फ और सिर्फ ये अज्यूम किया है कि जो फुल्ली पेड है हम उसी को रिडीम करने वाले हैं। ओके, अब देखो राजा, मेरे पास कोई क्लू नहीं है कि icai ने ये अज्यूम क्यों किया, ठीक है। दोनों ही प्रेफरेंस शेयर्स सेम डेट पे इशू हुए हैं, तो अब एज अ एडुकेटर मेरे पास ऑप्शन नहीं है, मैं तुमको कोई ये चीज नहीं बोल सकता हूं कि यार ऐसे क्वेश्चन में ऐसे कर लेना, ऐसे क्वेश्चन, मेरे पास नहीं है उसका जवाब। अब icai ने जो फुल्ली पेड है उसको रिडीम कर रहा है सिर्फ, मैं सबको फुल्ली पेड कर दिया और फिर मैं रिडीम कर रहा हूं, ठीक है। तो मेरे और icai के आंसर में फर्क आएगा, I can not justify their answer, मैं आपको अभी बता रहा हूं, मैं उनका आंसर आपको जस्टिफाई नहीं कर सकता हूं। अलाइंड है यहां पे सबके सब, सॉर्टेड, ओके। चल, तो मैं पूरा का पूरा 2,20,000 रिडीम कर रहा हूं। icai ने सिर्फ और सिर्फ 1,80,000 को रिडीम किया है, मैं पूरे को रिडीम कर रहा हूं। डन, क्योंकि मैंने ये 40,000 को फुल्ली पेड कर दिया है। ठीक है सर, चलिए अब सबसे पहले सेक्शन 55 का कंप्लायंस देखते हैं। Face value of preference shares to be redeemed 2,20,000 less face value of fresh equity share issued. हमने इशू 11 रुपए के भाव पे किया था, बट फेस वैल्यू क्या है, 10 रुपए, तो टोटल कितना हो गया, 30,000। डिफरेंस कितना बचा, डिफरेंस बचा आपका 1,90,000। डिफरेंस कितना बचा, 1,90,000। आपको क्या करना पड़ेगा, इस 1,90,000 का सीआरआर क्रिएट करना पड़ेगा। क्या मैं सीआरआर क्रिएट करने की स्थिति में हूं? हाँ सर, यहां पे 1,20,000 है और यहां पे 80,000 है। सुनो, चलो सीआरआर क्रिएट करते हैं। कैलकुलेशन फॉर सीआरआर, भाई देख तो ले अवेलेबल है या नहीं प्रॉफिट्स। ठीक है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में कितना बैलेंस है और उसके बाद जनरल रिजर्व में कितना बैलेंस है।
Sir profit and loss में अस्सी हजार, जनरल रिजर्व में एक लाख बीस हजार, अस्सी हजार, एक लाख बीस हजार, टोटल दो लाख। खुश मत हो जाओ। अब प्रीमियम ऑन रिडम्पशन क्या होगा? माइनस होगा। प्रीमियम ऑन रिडम्पशन कितना है सर? <coughs> मेरा फेस वैल्यू दस रुपए है, मैं रिडीम कर रहा हूं दो रुपए ज्यादा पे, दैट इज बारह रुपए पे। कितने प्रेफरेंस शेयर्स हैं? अठारह हजार प्लस चार हजार, क्योंकि मैंने इनको फुल्ली पेड कर दिया, बाईस हजार into two, that is forty four thousand, that is forty four thousand. तो ये कितना बचा? वन फिफ्टी सिक्स। अब, अब सुनो, पहले तो मेरे पास आंसर नहीं था कि icai सिर्फ वो फुल्ली पेड वालों को क्यों रिडीम कर रहा है। क्या अब मेरे पास आंसर आ गया है? यस। देखो बेटा, सीआरआर बनाने के लिए पैसा कितना चाहिए, रिजर्व्स कितना चाहिए? एक लाख नब्बे हजार, बट है कितना? One lakh fifty six thousand, but redeem तो करना है। तो अब जो फुल्ली पेड नहीं है, icai ने बोला उसको छोड़ दो। तुम समझो, उनको क्वेश्चन को खत्म करना है। अब icai ने बोला जो फुल्ली पेड नहीं है उनको छोड़ दो भाई, ठीक है, फुल्ली पेड वालों को छोड़ना है तो छोड़ दो, ये हटा दो भाई, फुल्ली पेड करो ही मत। फुल्ली पेड करेंगे नहीं तो इनको रिडीम करना पड़ेगा नहीं, सीधा सीधा इक्विटी शेयर इशू कर दो, bank account debit to equity share capital account and to security premium account.
देखो कुछ चीजें ना जब आप पूरा सॉल्व करोगे ना तब मैं एक्सप्लेन करूंगा तो आपको अच्छे से समझेगा। ऐसे तो आप बोलोगे आ, क्या बोल रहा है अपने मर्जी से, ऐसा थोड़ी होता। हम एग्जाम में सॉल्व करेंगे हमें कैसे पता चलेगा? तुमको समझा आप कैसे पता चलेगा कि यार अगर मैं इनको फुल्ली पेड कर देता हूं तो मेरे तो लंका लग जाएंगे, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको इग्नोर करना पड़ेगा। अब मैं सिर्फ और सिर्फ एक लाख अस्सी हजार को रिडीम कर रहा हूं। डन। क्यों? क्योंकि मेरे पास दिक्कत हो रही है। किसकी दिक्कत हो रही है? सीआरआर क्रिएशन में। ठीक है, एक लाख अस्सी हजार face value of preference share redeemed, अठारह हजार इक्विटी शेयर, हर शेयर पे दस रुपए। तो अब कितना सीआरआर बनाना है आपको? सीआरआर बनाना है डेढ़ लाख रुपए का। क्या डेढ़ लाख रुपए का जुगाड़ हो पा रहा है क्या? चलो चेक करते हैं। अठारह हजार शेयर इंटू टू, तो ये कितना हो गया? छत्तीस हजार। दो लाख में से छत्तीस हजार हटा दो, वन लाख सिक्सटी फोर थाउजेंड। क्या अब मेरा सीआरआर क्रिएट हो सकता है? यस। सीआरआर बनाने के लिए चाहिए डेढ़ लाख, अवेलेबल कितना है? वन सिक्सटी फोर। क्या अब रिडम्पशन हो सकता है? यस। इसीलिए icai ने सिर्फ ये अज्यूम किया कि हम फुल्ली पेड वालों को रिडम कर रहे हैं। लॉजिक अलाइंड, हवा में बात नहीं करेंगे, आपको प्रूफ करना है, इसलिए मेरे को सॉल्व करना पड़ा पहले पूरा, ताकि मैं एक प्रूफ दे पाऊं कि हाँ भाई icai ने सिर्फ फुल्ली पेड वालों को रिडीम क्यों किया। क्योंकि मैं अगर ऐसी बोलूंगा ना सिर्फ फुल्ली पेड वालों को रिडीम कर दो, तुम्हारा कमेंट सेक्शन में सवाल आएगा सर क्यों, लॉजिक बताओ, समझा। अरे भाई तुम्हारे पास अगर तुम दोनों को रिडीम करते हो तो सीआरआर क्रिएट ही नहीं हो पाएगा, रिडम्पशन हो ही नहीं पाएगा। इसलिए icai ने बोला सुमड़ी में इधर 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 उनको छोड़ो, सिर्फ इसको रिडीम करो। ये लॉजिक है उसके पीछे। डन। चलिए सर अब हमको समझ गया, हम एंट्री की तरफ चलते हैं। इक्विटी शेयर इश्यू कर दिया, पहले जनरल रिजर्व को डेबिट करेंगे, फिर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को डेबिट करेंगे, और हम क्रेडिट किसको करेंगे? कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व को। ठीक है, सीआरआर कितने का? डेढ़ लाख रुपए का। आएगा कहां से? जनरल रिजर्व पूरा का पूरा एक लाख बीस हजार ले लो और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में बैलेंस तीस हजार। ठीक है, प्रॉफिट एंड लॉस से बैलेंस तीस हजार ले लेंगे। टोटल डेढ़ लाख का बनाना है। डेढ़ लाख का सोर्स क्या है? जनरल रिजर्व एक बीस और बाकी वहां से ले लेंगे। डन। तो मतलब सर आपने जनरल रिजर्व को पूरा जीरो कर दिया, तो ये जो छत्तीस हजार है इसका जनरल एंट्री क्या होगा? Profit and loss account debit to premium. तो हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में कितने का बैलेंस है? अस्सी हजार। अस्सी हजार में से तीस हजार तो सीआरआर में चला गया, बाकी का ये प्रीमियम के लिए, तो टोटल कितना हो गया? सिक्सटी सिक्स, फोर्टीन थाउजेंड बचेगा। सिंपल है, 164 में से डेढ़ लाख सीआरआर बनाने में चला गया तो कितना बचेगा? फोर्टीन थाउजेंड। और जो फोर्टीन थाउजेंड बचेगा वो क्या रहेगा आपका? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का बैलेंस। ठीक है, ओके सर, चलो अब रिडीम करते हैं। Twelve percent redeemable preference share account debit, twelve percent redeemable preference share account debit, premium on redemption account debit, premium on redemption of preference share account debit होगा to preference share holder account. Face value कितना है मेरा? एक लाख अस्सी हजार। प्रीमियम कितना है? अठारह हजार शेयर, हर शेयर पे दो रुपए, दैट इज छत्तीस हजार। टोटल मिला के दो लाख सोलह हजार। Preference share holder account debit to bank दो लाख सोलह हजार।
ठीक है सर, डन। <clears throat> अब आगे क्या, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में हम डेबिट कर देंगे किसको, प्रीमियम ऑन रिडम्पशन अकाउंट को। कितना, 36,000। अब हम बोनस शेयर्स को इशू कर रहे हैं। बोनस शेयर का रेशियो क्या है, 2 for every 5। Bonus, <coughs> bonus share का रेशियो क्या है, 2 फॉर एवरी 5। अच्छा, बोनस किसको दिया जाता है, इक्विटी वालों को। तो इक्विटी कितने हैं, 30,000। इक्विटी कितने हैं, 30,000। क्या वो फुल्ली पेड है? यस, तभी तो रेशियो लग रहा है ना, 30,000 इंटू 2 फॉर एवरी 5। तो आपके बोनस कितने हो गए, 12,000 शेयर्स। कितना बोनस हो गया आपका, 12,000 शेयर। अब बोनस के लिए सबसे पहले आप किसको डेबिट करते हो, कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व को डेबिट करते हो, फिर कैपिटल रिजर्व को डेबिट करते हो अगर वो कैश कंपोनेंट है तो। क्या यहां पे कैश कंपोनेंट लिखा है क्या? नहीं। फिर हम किसको डेबिट करते हैं, सिक्योरिटी प्रीमियम को। अगर ये लिस्टेड कंपनी है तो कैश कंपोनेंट होगा, और अगर अनलिस्टेड कंपनी है तो टोटल लोगे। ठीक है, मेरा सीआरआर कितना है सर? सीआरआर आपने जस्ट अभी क्रिएट किया है 1.5 लाख रुपए का। बोनस कितना है? बोनस का वैल्यू कितना है? 12,000 इक्विटी शेयर और फेस वैल्यू 10 रुपए का, 1,20,000। तो क्या ये सीआरआर के थ्रू ही सेटिस्फाई हो जाएगा? Yes. Capital redemption reserve account debit to bonus to equity share holder account. कितना बोनस है? 1,20,000। और जो हमने 3,000 इक्विटी शेयर इशू किए थे Preference Share के रिडम्पशन पे, क्वेश्चन ने बोला है उस पे बोनस नहीं दिया जाएगा। फिर bonus to equity share holder account debit To equity share capital account. अगर आपको ये लास्ट वाला पॉइंट नहीं समझा है मतलब आपने बोनस वाला चैप्टर नहीं देखा है, जाओ प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है, do watch and then come here. अच्छा क्वेश्चन था एंड आई बिलीव आपको लॉजिक समझ गया होगा। दो लाख सोलह हजार, ओह शिट, एक गलती हो गई मुझसे फ्लो फ्लो में, सो सॉरी। यहां दो लाख सोलह हजार नहीं आएगा, सौ तो आपको मिल ही नहीं रहे, तो सत्रह हजार नौ सौ को आप बारह रुपए दोगे, क्योंकि सौ शेयर होल्डर, एक बंदा है जिसके पास सौ शेयर है, वो लापता है, कहां गया हमें नहीं पता। तो यहां पे आएगा आपका दो लाख चौदह हजार आठ सौ। ठीक है, ये मेरी गलती है, आपने कमेंट सेक्शन में डाला होगा तो डिलीट कर देना। ठीक है राजा, सो सॉरी, फ्लो फ्लो में स्किप हो गया मेरे से। बैंक ठीक है, CRR done, capital redemption reserve done, bonus done, और आखिर में रिडम्पशन को आपने ट्रांसफर कर दिया। डन। क्वेश्चन ने आखिर में किया, मैंने पहले कर दिया था बोनस इशू करने से। ये पूरा कैलकुलेशन है, आप चाहो तो आप बाद में आप कैलकुलेशन रेफर कर सकते हो। ठीक है राजा, that's all for the day guys, love you all, bye bye, take care. This is CA Rishabh Rohra signing off. मिलते हैं for the next lecture, that is debenture, और डिबेंचर के बाद redemption of debenture. Love you all, bye bye, take care.